हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है। और ये वीडियो है down to earth का, जो वेबसाइट यहाँ पर होती है वहाँ से न्यूज़ कंपाइल करके ये वीडियो तैयार की गई है। अप्रैल 2022 की है। पिछले छः महीने की वीडियो भी आपको मिल जाएंगी। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, ये सब आपको यूट्यूब चैनल पर अलग प्लेलिस्ट बना करके वहाँ पर अपलोड की गई हैं। इनकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर भी अपलोड की जाती हैं, वहाँ पर ज़रूर से जा करके देख लें। उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। सारी न्यूज़ इंग्लिश भाषा में प्रकाशित होती हैं, लेकिन इनको किसी ना किसी तरीके से हिंदी भाषा में मैं इसकी व्याख्या कर देता हूँ। मोस्टली ये जो है वो एक तरीके से इंग्लिश नाम की भाषा होती है, ओके, तो उसमें ये आपको बताई जाती है। अलग अलग वैरायटी ऑफ टॉपिक्स इसके अंदर कवर होते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर हैं, सब कुछ यहाँ पर कवर कराया गया है। जैसे आप देख सकते हो, पहली न्यूज़ जो है वो सीधे सीधे आपको यहाँ पर state energy and climate index के बारे में मिल जाएगी। तो हर तरीके की न्यूज़ है, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट है, ओके, एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट होती हैं वही आपके काम की होती हैं। पिछले पेपर उठा करके देख लो, डायरेक्ट जो पॉइंट्स हैं वो निकल करके यहाँ से आते हैं। डायरेक्ट नहीं भी आते हैं तो इनडायरेक्ट जो क्वेश्चंस हैं वो आप यहाँ से सोल्व कर सकते हो। मैंने कई बार इसका इंपॉर्टेंस आपको बताया। स्पेशल करंट इशूज़ ये होते हैं, बहुत सारे पीडीएफ कंपाइलेशन वाले इनको पढ़ाते भी नहीं हैं, ओके, क्योंकि समझ में नहीं आते और उनको इसका सोर्स भी नहीं पता, ओके। ये आप देखोगे कि मंथली करंट अफेयर नहीं है ये, मतलब ये सारे करंट अफेयर नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि इसको पढ़ने के बाद मुझे मंथली करंट अफेयर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, नहीं, आपको उसकी ज़रूरत है, ओके। तो ये सारे करंट अफेयर्स नहीं होते, लेकिन ऐसे हैं जो कि down to earth की वेबसाइट पर आपको मिलेंगे। और ये UPSC के लिए एक बहुत ही अच्छी रिकमेंडेड साइट है। मोस्टली बच्चे इसको इग्नोर कर देते हैं, या तो स्टेटिक पार्ट में रहते हैं और प्लस करंट अफेयर में भी यहाँ पर हैं, लेकिन उसके साथ साथ जब आप इन दोनों चीज़ों को कवर कर चुके हो तब आप इसको यहाँ पर ज़रूर से देख सकते हो। बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है इसका। आप देखिएगा उठा के प्रीलिम्स के जो पिछले ईयर के पेपर हैं, इसी तरीके के पॉइंट्स यहाँ पर निकल करके आते हैं, जैसा मैं यहाँ पर कवर कराता हूँ। तो चलो अब ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर डिस्कस ना करते हुए सीधे न्यूज़ की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से आर्टिकल्स हमारे काम के यहाँ पर हो जाते हैं। पहली न्यूज़ में आपको मिलेगा कि नीति आयोग, नीति आयोग ने यहाँ पर रिलीज़ की है इंडिया की पहली state energy and climate index, जिसको कहेंगे SECI, और इसका राउंड वन यहाँ पर रिलीज़ किया गया। ये इंडेक्स यहाँ पर रिलीज़ की गई है और जितने भी स्टेट हैं, यूटीज़ है, सभी में इस चीज़ को देखेगी कि एनर्जी इफिशियंसी को बढ़ाने के लिए कुछ किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, climate रेजिलियंस के लिए कुछ किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, तो उसके वेरियस डायमेंशंस को यहाँ पर वो आपका चेक करेगी। ओवरऑल जो नेशनल स्कोर रहा वो रहा 40.6, ओके, 100 में से, और ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। कम से कम एवरेज 50 तो यहाँ पर होना चाहिए था। ये आपका 40.6 पूरे नेशन का निकल करके आया है, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। आधे से ज़्यादा स्टेट ऐसे हैं जिनका एवरेज से अच्छा स्कोर रहा है, ओके, और ये भी आ, सामने आया है कि बहुत सारे स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने अच्छा नहीं किया है। दूसरी तरफ तीन यूटीज़ ऐसी हैं जिन्होंने 50 से अच्छा स्कोर यहाँ पर किया है, मतलब स्कोर 50 से ज़्यादा है, एवरेज है आपका 40 और उससे ज़्यादा यहाँ पर किया है। दो स्टेट हैं जिन्होंने 50 से ऊपर स्कोर किया है। तो चंडीगढ़, दिल्ली, दमन एंड दीव एंड दादरा एंड नागर हवेली तो आपके यूटीज़ हो गए जिन्होंने अच्छा स्कोर किया। गुजरात एंड गोवा जो है वो बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट हो गए जिन्होंने यानी कि 50 से अच्छा काम यहाँ पर किया है। अब याद रखना है जो इंडेक्स है ये छः पैरामीटर्स पर बेस है, तो आपसे ये सिक्स के सिक्स पैरामीटर्स पूछे जा सकते हैं, इनमें से कौन सा है या कौन सा नहीं है। तो जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनकी परफॉर्मेंस क्या है उसके बेस पर पहला है। दूसरा है एक्सेस, अफोर्डेबिलिटी और रिलायबिलिटी क्या है एनर्जी की। तीसरा है क्लीन एनर्जी इनिशिएटिव्स कैसे कैसे लॉन्च किए गए, एनर्जी एफिशिएंसी को बढ़ावा देने के लिए क्या किया गया, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए क्या किया गया और नए इनिशिएटिव्स किस तरीके के लॉन्च किए गए। ओके, तो इन सब के बेस पर इंडेक्स यहाँ पर तैयार की जाती है। हर एक पैरामीटर के अंदर अपने अपने इंडिकेटर्स हैं, कुल मिलाकर के 27 इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको निकल करके आएंगे। पैरामीटर्स छः हैं, इन पैरामीटर्स को आप बढ़ा करके मतलब 27 इसके अंदर में टारगेट इंडिकेटर हैं। जैसे 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं और उसके अंदर में टारगेट कितने हैं 169, ऐसे ही यहाँ पर इस तरीके की चीज़ें निकल करके आएंगी। तो लिखा हुआ है half of India national India state जो हैं वो आपके पीछे हैं, नेशनल एवरेज से 40 से पीछे हैं और ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। आप देख सकते हो इसमें तीन कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पर बांटा गया है। स्टेट और यूटीज़ को तीन सेगमेंट में यहाँ पर बांटा गया। Front runner, top one third states जो हैं, फिर अचीवर और फिर एस्पिरेंट स्टेट यहाँ पर आते हैं। अगर स्कोर 46 या उससे ज़्यादा है तो अच्छा स्टेट है, 46 और 36 के बीच में है तो यहाँ पर आपका अचीवर है, और अगर उससे कम है तो वो लो में यहाँ पर आपका चला जाएगा इस तरीके से। ओके, आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि जो यूटीज़ हैं उसमें चंडीगढ़ ने टॉप किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर दूसरे नंबर पर दिल्ली है। जो आपके स्मॉलर स्टेट हैं उसमें गोवा ने टॉप किया और जो आपके लार्जर स्टेट हैं उसमें गुजरात ने यहाँ पर टॉप किया, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा जो आपकी ये इंडेक्स है इसका नाम याद रखना, state energy and climate index पहली इंडेक्स है और इसका एम ये है कि स्टेट एंड यूटीज़ के द्वारा कौन-कौन से एफर्ट्स यहाँ पर लिए गए climate एनर्जी सेक्टर के अंदर, और इससे हमें ये पता लगेगा, इसकी हम एनालिसिस करेंगे जो कि नीति आयोग एक थिंक टैंक के रूप में वर्क करता है और नेशनल पॉलिसीज़ बनाने में मदद करता है। तो वो इन सब डाटा को इकट्ठा करके इस चीज़ को यहाँ पर, अ, अ, हेल्प में ले सकता है कि किस तरीके से सर्विस डिलीवरी को और ज़्यादा एनहेंस किया जा सकता है वेरियस पैरामीटर के बेस पर। ओके, नेशनल स्कोर याद रखना 40.6 है, स्केल 100 की थी। ओके, और छः पैरामीटर इसके अंदर में यूज़ थे। ये पैरामीटर्स अनेबल करेंगे स्टेट्स को कि वो कम्पीट कर सकें और इम्प्रूवमेंट परफॉर्मेंस कर सकें। याद रखना इस तरीके की जितनी भी इंडेक्स यहाँ पर लॉन्च की जाती हैं ये सब कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म को बढ़ावा देती हैं और ये जो कंपटीशन यहाँ पर होता है ये हेल्दी कंपटीशन यहाँ पर होता है। ओके, तो ये पूरी न्यूज़ आपके इस तरीके से काम की हो जाती है, ये आपको पता होना चाहिए था, इतना सब ज़रूरी था।
उसके बाद लिखा हुआ है Geneva meet concludes with progress on post 2020 global biodiversity framework for COP 20। देखो एक कन्वेंशन है जिसका नाम है CBD, convention on biological diversity. इस कन्वेंशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15 मीटिंग 2020 में कुनमिंग चाइना में होनी थी, लेकिन कोरोना की वजह से ये आपकी शिफ्ट होते होते 2022 में अगस्त में यहाँ पर आपकी होगी। ओके, अब अगस्त में यहाँ पर होगी, उससे पहले ये इनफॉर्मल तरीके से यहाँ पर मिले और इनफॉर्मल तरीके से इन्होंने यहाँ पर मीटिंग जो है वो की। 29 मार्च 2022 को इन्होंने ये इनफॉर्मल मीटिंग जो है वो कंक्लूड की और लगभग एक सौ चौंसठ कंट्रीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट लिया और इस च-, इस, इस, इस चीज़ पर फोकस किया कि 2020 के बाद post 2020 global biodiversity framework किस तरीके का होगा और इसको जब हम कॉप 15 के अंदर लॉन्च करेंगे अगस्त 2022 में, तो उसमें मतलब उन्होंने इसका ड्राफ्ट वगैरह तैयार किया होगा, म-, अ, ठीक है, इसके ऊपर पूरी चर्चा की होगी ताकि यहाँ टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है, कॉप 15 के अंदर। तो ये सब काम जो है इस मीटिंग के अंदर में यहाँ पर हुए। बेसिकली इसमें 1000 से ज़्यादा नेगोशिएटर्स यहाँ पर मिले, अलग-अलग तरीके के एनजीओ, सभी का पार्टिसिपेशन यहाँ पर होता है और इन सभी ने फोकस किया कि को-, अ, Post 2020 मतलब कोविड नाइन्टीन के बाद का जो ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी होगा वो किस तरीके का होगा, रैपिड एक्सटिंक्शन जो हो रहा है स्पीसीज़ का उसको हम रो-, हमें रोकना है, जो थ्रेट है उसको हमें यहाँ पर कम करना है और लगभग 1 मिलियन प्लांट और एनिमल स्पीसीज़ को हमें प्रोटेक्ट करना है। तो ये सब लाइन यहाँ पर आप याद रखिए जो मैंने हेडलाइन की है। Okay, 1 million plant and animal species को कम, अ, अ, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए post 2020 global biodiversity framework यहाँ पर आपका लॉन्च किया जाएगा। तो इस दिशा में प्रोग्रेस जो है वो देखी गई। फेयर इक्विटेबल शेयरिंग, बेनिफिट और डिजिटल सीक्वेंसिंग वगैरह के जरिए हम ये सब करेंगे ताकि जेनेटिक रिसोर्सेज का यूज़ करते हुए हम इनको बचा सकें। पार्टीज से ये भी उम्मीद की गई कि वो, अ, कंजर्व करने के लिए एक्शन लेंगे, साथ ही साथ सुटेबली यूज़ करेंगे मेराइन एंड कोस्टल बायोडाइवर्सिटी को। इन्होंने ये भी कहा कि कंजर्वेशन को बढ़ाना है, प्रोटेक्शन को बढ़ाना है, रेस्टोरेशन एक्टिविटीज़ बढ़ानी है, सस्टेनेबल यूज़ करना है मरीन कोस्टल इकोसिस्टम का और कम से कम ओशियन जो है वो 30% सेफ यहाँ पर रखने की कोशिश करनी है। इन्होंने ये भी कहा कि जितने भी थ्रेट हैं, प्रेशर्स हैं मेराइन बायोडाइवर्सिटी पर, इकोसिस्टम पर, like marine plastic litter, fishing, over fishing, ठीक है, ये सब क्लाइमेट चेंज, जितने भी थ्रेट यहाँ पर हैं उन सभी को एड्रेस करने की कोशिश यहाँ पर करनी है। इन्होंने कहा कि हम जो कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है उसके स्कोप को यहाँ पर बढ़ाने की कोशिश करेंगे और स्कोप के अंदर हम कोरल रीफ्स वगैरह इकोसिस्टम को भी लॉन्च करेंगे। मतलब जो आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट है उसका टारगेट नंबर जो 10 है, जो कोरल रीफ के लिए है आपका, उनके लिए जो प्रायोरिटी एक्शंस यहाँ पर है उनको हम कन्वेंशन के अंदर लॉन्च करेंगे। साथ ही साथ क्लोजली एसोसिएटेड इकोसिस्टम्स हैं, voluntary specific work plan on biodiversity in cold water areas हैं, उन सभी को भी हम कन्वेंशन के स्कोप के अंदर लाने की कोशिश करेंगे। अभी ये मीटिंग होगी अगस्त 2022 में, तब और डिटेल में ये सब चीज़ें आएंगी, हम उसको और ज़्यादा देखेंगे। फिलहाल इतना रिलीज़ किया गया तो हमें इतना ही यहाँ पर देखना है।
उसके बाद आगे चलते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है यूनाइटेड नेशन। यूनाइटेड नेशन ने एक रिपोर्ट यहाँ पर रिलीज़ करी। रिपोर्ट का नाम आपको मिलेगा Spreading like wildfire the rising threat of extraordinary landscapes fires. Okay, ये रिपोर्ट यहाँ पर आपके रिलीज़ की गई यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम के द्वारा। इस रिपोर्ट के अंदर ये बताया गया कि हम इंडिजीनियस और ट्रेडिशनल नॉलेज का यूज़ कर सकते हैं लैंड मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस के लिए, ठीक है। देखो डिफॉरेस्टेशन बहुत तेज़ी से हो रहा है, वाइल्ड फायर लगती है तो फॉरेस्ट फायर का इशू यहाँ पर आपका क्रिएट होता है, क्लाइमेट चेंज के कारण भी चीज़ें और ज़्यादा वर्स्ट यहाँ पर हो गई हैं। तो लैंड मैनेजमेंट काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो गया है बहुत सारे रीजंस में, और इसी चीज़ को लेकर के कहा जा रहा है कि हम ट्रेडिशनल नॉलेज और इंडिजीनियस नॉलेज का यूज़ यहाँ पर करेंगे। बेसिकली करेंगे क्या कि हम जो है वो फ्यूल को मैनेज करने की कोशिश करेंगे ताकि फायर यहाँ पर ना लगे। ओके, जो फॉरेस्ट फायर वगैरह उनको रोकने के लिए फ्यूल को मैनेज करने की कोशिश करेंगे और इससे जो है वाइल्ड फायर मिटिगेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, हजार्ड्स को रिड्यूस कर सकते हैं। देखो आप समझो कि एक फॉरेस्ट फायर के दौरान जो फ्यूल है वो क्या होता है, जो भी फॉरेस्ट से आपकी लकड़ी पत्ते सूख गए वो सभी का सभी जो है वो फ्यूल के रूप में वर्क करता है, बायोमास के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है। तो बायोमास जो है वो ये सारा का सारा फ्यूल के रूप में वर्क करता है और इसमें सिर्फ एक चिंगारी की ज़रूरत होती है जिसकी वजह से आपका फॉरेस्ट फायर यहाँ पर आपकी लग जाती है। तो जो फ्यूल है इसको हटाना है हमें, ये काम हमें यहाँ पर करना है और ये जो फ्यूल हटाना है ये हम ट्रेडिशनल नॉलेज के बेस पर कर सकते हैं। इन्होंने बहुत सारे एग्जाम्पल भी दिए कि किस तरीके से हम फॉरेस्ट फायर को रोक सकते हैं। यानी कि देखो फॉरेस्ट फायर को रोकने का एकमात्र तरीका मिला है यहाँ पर आपको कि इंडिजिनियस नॉलेज का यूज़ करें और फ्यूल को हटा दें, ठीक है। जब आपका फ्यूल ही नहीं होगा तो चिंगारी कहाँ मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आएंगी। इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, फॉर इंस्टेंस ऑस्ट्रेलिया के जो एबोरिजिनल्स हैं और वहाँ के जो लोग हैं वो यूज़ करते हैं use of fire to create mosaic landscapes for hunting and gathering purposes, also broke up the continuity of fuel. देखो फ्यूल को यहाँ पर उसकी जो कंटिन्यूटी है उसको ख़त्म कर देते हैं, मतलब फ्यूल जो है वो इकट्ठा नहीं हो पाता, उसको धीरे धीरे यहाँ पर ख़त्म करते रहते हैं और वो ये सब हंटिंग वगैरह के दौरान में इस चीज़ को करते हैं। तो इससे जो है वो जो वाइल्ड फायर है उसकी एक्सटेंसिव स्प्रेड यहाँ पर नहीं हो पाती, लिखा हुआ है ना इनहिबिट। ओके, ऐसे ही आपको और दूसरी जगहों पर मिलेगा, जैसे कनाडा, कनाडा के first nations, okay, Canadian First Nations used fire as a way of managing their territory. तो ये जो फायर है इसको अपनी टेरिटरी को मैनेज करने के लिए यहाँ पर यूज़ करते हैं, मतलब वो जंगल से फ्यूल को लेकर के आएंगे और वहाँ पर आपकी टेरिटरी को मैनेज करेंगे। इंडिजिनियस पीपल हैं वेनेजुएला के, ब्राज़ील के, गुयाना के, और साथ ही साथ ब्राज़ील के जो सिरेडोज हैं, ओके, ग्रासलैंड्स हैं, वहाँ पर भी फायर का यूज़ किया जाता है फॉर सबसिस्टेंस एक्टिविटीज़। और सवाना प्लांट्स फ्यूल भी कंट्रोल यहाँ पर किए जाते हैं ताकि वाइल्ड फायर के स्प्रेड को प्रिवेंट किया जा सके। ओके, एडजेसेंट फॉरेस्ट में चीज़ें ना फैलें इस चीज़ के लिए। ऐसे ही साउथ अमेरिका के अंदर इंडिजिनियस नॉलेज जो है वो साइंस के साथ यहाँ पर यूज़ की जाती है अपनी टेरिटरीज वाइल्ड लाइफ इंसिडेंट्स को रोकने के लिए, जिसकी मदद से फ्यूल ख़त्म हो जाता है और वाइल्ड फायर स्प्रेड नहीं हो पाती।
उसके बाद आगे चलते हैं, रिपोर्ट रिलीज़ की गई। रिपोर्ट जो है वो बेसिकली एक तरीके से आपको मिलेगा कि, अ, रिलीज़ की गई है by global health 50-50 gender and health index 2022, ठीक है। ये पूरी की पूरी एक तरीके की इंडेक्स है और ये इंडेक्स जो है इसको बैरोमीटर कहा जाता है फॉर इंस्टीट्यूशनल परफॉर्मेंस। दुनिया भर में अलग-अलग तरीके के इंस्टीट्यूट्स हैं, स्पेशली हेल्थ कंपनीज़ की बात यहाँ पर की गई है, उनका बैरोमीटर है, मतलब उनकी परफॉर्मेंस को यहाँ पर नापने के लिए ये इंडेक्स यहाँ पर डेवलप की गई थी। और लगभग 200 ऑर्गेनाइजेशंस का डाटा, उनकी पॉलिसीज़, उनकी प्रैक्टिस को इसके अंदर असेस किया गया और पता ये चला कि जितनी भी low and middle income countries हैं उन सभी के अंदर वुमेन का participation in companies board meetings, okay, मतलब कंपनी के जो अपने अपने बोर्ड होते हैं उनमें वुमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ही कम है, जिसकी वजह से आपको देखने के लिए मिलेगा कि ऐसी कंपनीज जो हेल्थ को और आपकी हेल्थ पॉलिसीज़ को कंट्रोल करके रखती हैं उन सभी में वुमेन का पार्टिसिपेशन अच्छा नहीं मिल रहा है। लिखा हुआ है very few women board members from low and low income countries in global health companies, okay. जो जस्ट सिंपल है, ये जो रिपोर्ट है ये रिलीज़ की गई बाय ग्लोबल हेल्थ 50-50 के द्वारा और ये एक इंडिपेंडेंट इनिशिएटिव है, ये इस चीज़ को ट्रैक करता है या फिर इस चीज़ के लिए वर्क करता है कि जेंडर इक्वलिटी बनी रहे ग्लोबल हेल्थ सेक्टर के अंदर। तो ग्लोबल हेल्थ के अंदर जेंडर इक्वलिटी को प्रमोट करने के लिए 50-50 ये इनिशिएटिव यहाँ पर आपका है। रिपोर्ट ने इस चीज़ को नोट किया कि वुमेन जो कि low and middle income countries से आती हैं सिर्फ 42% कंस्टिट्यूट करती हैं ग्लोबल पॉपुलेशन का, जबकि उनकी जो बोर्ड सीट में हिस्सेदारी है वो सिर्फ 9% है, यानी कि आप समझो 91% पोजीशन जो हैं वो आपके मैन ने यहाँ पर आपकी जो है वो ऑक्यूपाई की हुई है, सिर्फ 9% ही यहाँ पर आपकी वुमेन के लिए जो है वो स्पेस आपका बना हुआ है। Okay, womens from low income countries तो सिर्फ 1% ही यहाँ पर हैं और बाकी की जो 8% यहाँ पर हैं वो आपकी मिडिल इनकम कंट्रीज से यहाँ पर आती हैं। साथ ही साथ ये भी पता चला है कि जितने भी फॉर प्रॉफिट बोर्ड्स हैं, दो तरीके के हो गए, not for profit, for profit, जो अपने प्रॉफिट मोटिव पर भी ध्यान देते हैं, और दूसरे ऐसे हो गए जो कि अपने प्रॉफिट पर ध्यान नहीं देते, जितना भी उन्होंने कमाया वो सारा का सारा री इन्वेस्ट यहाँ पर कर दिया जाता है। ओके, तो जो प्रॉफिट वाले बोर्ड हैं उनमें तो लो इनकम कंट्रीज़ की कोई भी वुमेन यहाँ पर बोर्ड में नहीं है। ओके, तो ये जेंडर इक्वलिटी वाली बात है और ये सब इंस्टीट्यूट हैं वगैरह हैं, कुछ इंडिपेंडेंट इनिशिएटिव्स हैं, इनके बारे में थोड़ा सा आप यहाँ पर याद रखेंगे। उसके बाद न्यू, Nuclear waste management से रिलेटेड आर्टिकल है और यहाँ पर फिनलैंड के अंदर Onkalo फैसिलिटी जो है वो बनाई गई है और इसके ऊपर थोड़ा सा आर्टिकल आपको पता होना चाहिए। चार स्लाइड हैं, ये डिटेल में हम आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। फिनलैंड की बात करते हैं। फिनलैंड बेसिकली Nuclear एनर्जी अच्छी तरीके से जनरेट कर लेता है और इन्होंने इस चीज़ पर फोकस किया कि किस तरीके से जो सबसे बड़ा इशू आता है न्यूक्लियर एनर्जी को जनरेट करने में, वो है कि रेडियो एक्टिव वेस्ट को किस तरीके से मैनेज किया जाए इस चीज़ के ऊपर। तो इस चीज़ को मैनेज करने के लिए अलग अलग तरीके के आ, आ, कई सारे सॉल्यूशंस यहाँ पर आपके निकल करके आते रहते हैं, स्टडीज़ होती रहती हैं। तो अब कंट्री ने ये प्लान किया है कि हम जो न्यूक्लियर वेस्ट है उसको स्टोर करेंगे इन अंडरग्राउंड फैसिलिटीज़। ओके, इस अंडरग्राउंड फैसिलिटी को आप जियोलॉजिकल रेपोजिटरी कहते हो और इन्होंने इसका नाम रखा है Onkalo. ओके, तो ये फैसिलिटी बनाई गई है, ये न्यूक्लियर वेस्ट को अंडरग्राउंड स्टोर करने के काम में यहाँ पर आएगी और इसके अंदर पिट वगैरह है 500 मीटर की डीप अंडरग्राउंड डिस्पोजल फैसिलिटी यहाँ पर है, यानी कि लगभग आधा किलोमीटर नीचे इसको आप लॉन्च करोगे तो ये डीप जियोलॉजिकल रेपोजिटरी हो गई, ये आपकी बनाई जा रही है। और ऐसी सभी जो फैसिलिटीज़ हैं वो स्टेबल रॉक्स के आसपास बनाई जाएंगी। अनस्टेबल रॉक्स के आसपास अगर आपने इतनी डीप माइनिंग करने की कोशिश की तो आपका लैंडस्लाइड के भी चांसेस यहाँ पर बन जाते हैं। तो Finland can become the first to commission a plant to permanently store spent nuclear fuel. ऐसा करने वाला फिनलैंड पहला जो है वो कंट्री बन सकता है जो कि परमानेंट स्टोर कर पाए न्यूक्लियर वेस्ट फ्यूल को। ओके, आइडिया ये है कि वेस्ट को जो है वो हम कोरिजन रेसिस्टेंट को, कॉपर के जो कैनिस्टर यहाँ पर होते हैं उनके अंदर यहाँ पर इसको स्टूल कह सकते हैं कि स्टोर करेंगे और उसके बाद इसको एनकैप्सुलेट करेंगे, मतलब इसको पूरी तरीके से सील कर देंगे और इसके ऊपर आप एक वाटर एब्जॉर्बिंग क्ले भी लगाएंगे और ये जो है सब आपका अंडरग्राउंड टनल में स्टोर कर दिया जाएगा। तो ये सब आइडिया इसके अंदर में है। ये फैसिलिटी यहाँ पर आपकी लॉन्च की गई। फैसिलिटी के अंदर आपके 500 सेंसर्स भी लगाए जाएंगे ताकि पूरे सिस्टम की मॉनिटरिंग भी यहाँ पर की जा सके। तो ये अभी इतनी मतलब इसके ऊपर सब काम चल रहा है, रिसर्च वगैरह है, ये भी एक तरीके का रिसर्च ही प्रोजेक्ट है, ये सब काम यहाँ पर हो रहा है। अब प्रॉब्लम्स क्या आती हैं न्यूक्लियर वेस्ट को डिस्पोज करने में? अलग अलग तरीके की इंडस्ट्रीज़ हैं, सब सॉल्यूशन फाइंड करने में यहाँ पर लगे हुए हैं इस वेस्ट की प्रॉब्लम का। न्यूक्लियर वेस्ट रेडियो एक्टिव होता है और अगर ये एक्सपोज हुआ तो हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स जनरेट हो सकती हैं। ओके, तो बहुत सारे स्टेप्स के द्वारा आपका न्यूक्लियर माइनिंग यहाँ, वो न्यूक्लियर वेस्ट यहाँ पर जनरेट हो सकता है। पूरे न्यूक्लियर एनर्जी को बनाने में अलग अलग तरीके के अ, काम होते हैं, लाइक यूरेनियम और की माइनिंग करनी है, यूरेनियम फ्यूल को प्रोड्यूस करना है या पावर जनरेट करनी है। इन सभी में जो आपका वेस्ट निकल करके आता है उसको डिस्पोज करने के लिए अलग अलग तरीके के स्टेप्स यहाँ पर हैं। वेस्ट जो है वो रेडियो एक्टिव रहता है, बहुत सारे घंटों तक भी रह सकता है। ओके, हो सकता है कि वो बहुत सा महीनों तक भी रहे और हो सकता है कि बहुत ईयर्स तक भी रहे, लगभग सालों साल तक ये आपका डिस्पोज ही ना हो पाए। तो इसी वजह से आपको मिलेगा कि जितना ज़्यादा रेडियो एक्टिविटी की एक्सटेंट होगी, न्यूक्लियर वेस्ट की कैटेगरीज भी उसी हिसाब से यहाँ पर है। अगर रेडियो एक्टिव जो वेस्ट है वो कुछ ही घंटों में ख़त्म हो जाता है तो लो लेवल वेस्ट कहेंगे, फिर इंटरमीडिएट और हाई लेवल वेस्ट भी यहाँ पर आ जाएगा। जितना भी वेस्ट जनरेट होता है उनमें से लगभग 97% वेस्ट या तो लो होता है या इंटरमीडिएट लेवल का होता है, यानी कि कुछ घंटे या कुछ महीनों में वो ख़त्म हो जाता है। तो रिमेनिंग जो है वो होता है हाई लेवल वेस्ट, जो कि आपका बेसिकली स्पेंट यूरेनियम फ्यूल हो सकता है, कई साल लग सकते हैं इसको ख़त्म होने के लिए। अगर आपने न्यूक्लियर एनर्जी के लिए 1000 मेगावाट का प्लांट यहाँ पर लगाया है तो उससे 30 टन के करीब high level nuclear waste per year generate होता है। ओके, 30 टन के, अ, 30 ton high level nuclear waste, यानी कि सालों साल चलने वाला। ये बात इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने यहाँ पर आपकी बताई। ओके, तो इन्होंने ये भी कहा कि अगर थोड़े, अगर लो लेवल वाला भी अगर आपका न्यूक्लियर वेस्ट है और वो एक्सपोज यहाँ पर रह गया, ठीक है, तो कई हार्मफुल इफेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं लोगों में, और साथ ही साथ आसपास की जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी यहाँ पर आपकी खतरे में आ सकती है। ग्लोबल लेवल पर कुछ नेशंस ऐसे हैं जो कि ऑन साइट वेस्ट डिस्पोजल की बात कर रहे हैं या फिर ऑन साइट वेस्ट स्टो, स्टो, स्टोरिंग की बात यहाँ पर कर रहे हैं, बट इसके अपने रिस्क यहाँ पर हैं, हो सकता है लीकेज यहाँ पर हो जाए यूनाइटेड नेशंस के अंदर। फॉर इंस्टेंस स्पेंट फ्यूल, अ, जो बचा यहाँ पर उसको स्टोर करने की कोशिश की गई कंक्रीट स्टील के कंटेनर में, जिसको ड्राई कास्क यहाँ पर कहते हैं, और कुछ हद तक सक्सेस भी मिली, लेकिन उसके चांसेस हैं कि वो लीकेज भी यहाँ पर हो सकते हैं। ओके, इंडिया है और कुछ और नेशन है, हम लगभग जितना भी अपना फ्यूल यहाँ पर है बेस्ड है 97 से 98% फ्यूल जो है उससे हम प्लूटोनियम या यूरेनियम को रिकवर करने में इस्तेमाल कर लेते हैं। ओके, ये बात भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने यहाँ पर बताई। जितना भी फ्यूल बेस जनरेट हुआ उससे हम बेसिकली प्लूटोनियम यूरेनियम जनरेट कर लेते हैं। और इंडिया जो है और भी मटेरियल इसमें से निकालता है, लाइक सीजियम है, स्ट्रोंशियम है, ओके, रूथीनियम है, ये सब भी हम निकालते हैं और इनके अलग-अलग यूज़ हैं, लाइक मेडिकल सेक्टर में यूज़ हैं, कैंसर ट्रीटमेंट वगैरह में, आई कैंसर थेरेपी वगैरह में इसका यूज़ यहाँ पर किया जा सकता है। और जो बचा 1 से 3% फ्यूल उसको स्टोरेज यहाँ पर किया जाता है। इंडिया भी इस चीज़ पर फोकस कर रहा है कि इस वेस्ट को किस तरीके से इमोबिलाइज किया जाए, यानी कि इसमें से जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उनको ख़त्म किया जाए, उनसे कुछ और बनाया जाए, गिलास वगैरह फैसिलिटीज़ यहाँ पर बनाई जाएँ। लेकिन इस सब अप्रोच से भी कोई फ़ायदा नहीं है, इन सब में भी अपने अपने चुनौतियाँ यहाँ पर हैं। प्लूटोनियम यूरेनियम तो आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया, ओके, स्पेंट फ्यूल से, स्पेंट न्यूक्लियर फ्यूल से, but all radio active material जो कि स्पेंट फ्यूल में रह गए वो रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं एमंग वेस्ट स्ट्रीम और वो आपके एनवायरनमेंट में चले जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ें भी कुछ हद तक मायने रखती हैं, लेकिन बिल्कुल सस्टेनेबल नहीं है। ओके, तो ये इस तरीके से आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान में रखना है कि क्या चीज़ें चल रही हैं। Is the approach safe? तो अब जो अंडरग्राउंड रेपोजिटरी यहाँ पर बनाई गई है फिनलैंड के द्वारा, जिसका नाम है Onkalo, क्या ये सेफ है? तो बहुत सारे एक्सपर्ट हैं, 40 साल की स्टडीज़ यहाँ पर हुई, उन्होंने कहा कि द जियोलॉजिकल रेपोजिटरी सेफ, ये चीज़ सेफ है, आप कर सकते हो। The bedrock जो है, जो, जो मतलब आपने 500 मीटर नीचे इस चीज़ को दबाया, वो एक नेचुरल बैरियर का काम करती है और इतनी ऊपर तक रेडियो एक्टिव, अ, जो, अ, वेव्स हैं उनका आना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। प्रोटेक्ट रह सकते हैं हम रेडियो एक्टिव रिलीज से, एनवायरनमेंट में नुकसान कम होगा। ओके, हम क्ले कॉपर प्रोवाइड का यूज़ कर सकते हैं जो कि प्रोटेक्टिव लेयर के रूप में वर्क कर सकती हैं और अ, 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 इसमें अगर एक्सट्रीम कंडीशंस लाइक अर्थक्वेक वगैरह भी आया तब भी हम सोच सकते हैं कि रेडियो एक्टिव रिलीज़ नहीं होगा और हम सेफ़ रहेंगे। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो आर्ग्यू भी करते हैं कि भाई ये चीज़ें सेफ़ नहीं हैं और कह रहे हैं कि ये चीज़ें फुल प्रूफ नहीं हैं। इसमें भी काफ़ी सारी परेशानियां यहाँ पर हैं। लॉन्ग टर्म नेचुरल प्रोसेस है, तो अगर कुछ भी दिक्कत हुई तो एकदम से रिलीज़ होने के चांसेस यहाँ पर हैं और ये चीज़ें हैं। Beside design failure, uh, could undermine claims about safety. Safety का भी इशू यहाँ पर है। हो सकता है कि अभी रिसर्च ही तो चल रही है सब, अगर, अ, कैनिस्टर वगैरह यहाँ पर कोरोसिव हो गई या उसमें दरार क्रैक वगैरह आ गई तो डर यहाँ पर ये है कि भाई ये सब चीज़ें रिलीज़ हो जाएंगी। बट अगर हम डर करके इस, अ, काम को यहाँ पर, अ, बेसिकली नहीं करते हैं तो फिर हमें सफलता हासिल नहीं लगेगी। ओके, तो ये सब चीज़ें चलती रहती हैं, आपको जस्ट इतना ध्यान रखना है भाई दुनिया भर में न्यूक्लियर वेस्ट से रिलेटेड क्या चीज़ें चल रही हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर क्लियर हुई होंगी। इसके बाद आगे चलते हैं, लैंसेट ने स्टडी की, इन्होंने बताया कि प्राइमरी हेल्थ केयर जो कि एक पब्लिक हेल्थ केयर सेक्टर की सबसे इंपॉर्टेंट नींव यहाँ पर होती है, कह रहे हैं स्टडी के अंदर कि लोगों को मज़ा नहीं आ रहा, मतलब लोगों को सुविधा इसके अंदर यहाँ पर नहीं मिल रही है। लो इनकम कंट्रीज़ हैं, मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं, उनमें आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, मतलब अपनी जेब से खर्चा ज़्यादा कर रहे हैं, जबकि सरकारों को हेल्थ केयर पर यहाँ पर आपका खर्च, खर्च करना चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पर पता लगा, लिखा हुआ है जितनी भी फंडिंग दी जाती है प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम्स के लिए लो मिडिल इनकम कंट्रीज़ में, वो पर्याप्त नहीं है और इनइक्विटेबल है, लोगों को मिल भी नहीं रही है। और ये जो जर्नल है basically the Lancet global health 4 April 2022 को यहाँ पर रिलीज़ किया गया। इन्होंने बताया कि अपनी जेब से खर्चा करना पड़ रहा है लोगों को, और इन्होंने ये भी बताया कि जो लोगों की नीड है उसको पूरा करने के लिए फेल रही हैं कई सारी सरकारें लो मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर। इन्होंने ये भी बताया कि प्राइमरी हेल्थ केयर बैकबोन है हेल्थ सिस्टम के अंदर इंडिया में भी और सभी लो इनकम कंट्रीज़ में भी। प्राइमरी हेल्थ केयर अगर मजबूत नहीं है तो आप ये नहीं सोच सकते कि आपका पब्लिक हेल्थ सिस्टम जो है वो मजबूत होगा। इन्होंने ये भी कहा कि हमने Alma-ata declaration यहाँ पर साइन की थी 1948 में, जिसमें स्पेशली जो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी और इसमें हम बेसिकली डिटेल प्रिंसिपल्स तैयार किए थे कि प्राइमरी हेल्थ केयर को किस तरीके से मजबूत बनाया जा सकता है। ये जो, अ, डिक्लेरेशन है ये आपकी 4 दशकों के बाद यहाँ पर रेटिफाई की गई अस्ताना के अंदर, इसीलिए इसको अस्ताना डिक्लेरेशन भी आप यहाँ पर कह सकते हैं। ओके, इसमें ये बताया कि किसी भी पब्लिक हेल्थ केयर के लिए 3 कंपोनेंट काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं। पहला इन्होंने बताया कि meeting the need of the people throughout their lives. Okay, उनकी जि-, पूरी ज़िंदगी में जो लोगों की नीड है उसको यहाँ पर पूरा करो। और इन्होंने ये भी बताया कि मल्टी सेक्टरल पॉलिसीज़ की ज़रूरत है और जो हेल्थ डेट्रीमेंट्स हैं, जो चुनौतियाँ यहाँ पर हैं, उनको भी एड्रेस करने की ज़रूरत यहाँ पर है। इन्होंने ये भी कहा कि फैमिलीज़ और इंडिविजुअल्स को एनकरेज करने की कोशिश करो their own health, अपनी स्वास्थ्य का ध्यान खुद रखने की वो कोशिश करें। और अगर देखो हेल्थ पर ध्यान दोगे तो बीमारियां यहाँ पर कम होंगी और जो बर्डन है हेल्थ केयर सिस्टम पर वो भी यहाँ पर आपका कम होगा। इन्होंने कहा कि दो तरीके हैं प्राइमरी हेल्थ केयर को फाइनेंस करने के। इन्होंने कहा पहला है सेंट्रलाइज सिस्टम, जिसमें फाइनेंस मिनिस्ट्रीज़ वगैरह आपके फंड्स को एलोकेट करती हैं स्टेट लेवल पर और फिर वो नीचे डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जाता है, इस तरीके से काम होता है। दूसरा है डिसेंट्रलाइज सिस्टम, जिसमें काम नीचे से ऊपर की तरफ होता है, जिसको कहते हैं बॉटम अप अप्रोच। इसमें लोकल अथॉरिटीज़ फंड यहाँ पर अपने हिसाब से यूज़ करती हैं। देख सकते हो लोकल नीड के हिसाब से पॉलिसीज़, डिसीजंस, रिसोर्सेज को यूज़ किया जाता है, पैटर्न पॉलिसीज़ को यहाँ पर यूज़ किया जाता है। हमें और ज़्यादा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है और इससे हम जो है वो equitable, comprehensive, integrated and high quality care provide कर सकते हैं। बेटर तरीके से इन्वेस्ट करने की ज़रूरत यहाँ पर है। साथ ही साथ पीपल सेंट्रिक अप्रोच यहाँ पर अपनाएं, फंडिंग पैटर्न्स को अपना अच्छा रखें और इस तरीके से वर्क यहाँ पर किया जा सकता है। इन्होंने कहा पब्लिक फंड्स को यूज़ कर सकते हैं। इन्होंने ये भी कहा पूलिंग अरेंजमेंट्स कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके के जो सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशंस हैं, टैक्सेस हैं, हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम्स हैं, उनसे हम आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर को कवर कर सकते हैं, इक्विटेबल एलोकेशन कर सकते हैं ओके रिसोर्सेज का, और making capitation the core of provided payment to bridge gap in primary health care expenditure. ये कैपिटेशन नाम की वर्ड यहाँ पर है। इसमें बेसिकली ये है कि हम फिक्स कर देते हैं कि भाई एक अगर डॉक्टर है तो उसको पर हेड हम चार्ज यहाँ पर देते हैं कि आपको पूरे महीने में इतने बंदों का इलाज यहाँ पर करना है, तो उस हिसाब से अगर उसको यहाँ पर चार्जेस मिलेंगे तो वो अपना काम यहाँ पर पूरा कर सकता है। तो ये कुछ इश्यूज़ और सॉल्यूशंस यहाँ पर दिए गए किस तरीके से पब्लिक हेल्थ सिस्टम को मजबूत किया जा सकता है, primary health care facilities provide की जा सकती हैं। ये सारे पॉइंट आपको पता होने चाहिए थे, चाहिए थे क्या अब पता होने चाहिए। ओके, उसके बाद आईपीसीसी अपनी रिपोर्ट रिलीज़ करे जा रहा है। ओके, पहली रिपोर्ट दी 2021 में, दूसरी भी दी और अब ये थर्ड इंस्टॉलमेंट यहाँ पर रिलीज़ की है। तो ये सब काम चलते रहते हैं। इन्होंने कहा कि कोलकाता का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो बहुत ही बढ़िया है, पहले अच्छा नहीं था और अब यहाँ पर अच्छा है। इन्होंने बताया कि 12 डिफरेंट तरीके के मोड हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट के कोलकाता के अंदर और सभी में अपना सिस्टम इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत है, सभी जो है वो कोएग्जिस्ट करते हैं और लगभग 14 मिलियन सिटीजन्स को लाभ भी यहाँ पर पहुँचाते हैं। इन्होंने कहा कि सभी के सभी जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मोड्स हैं वो शेयर करते हैं मोबिलिटी ऑप्शन को। इन्होंने ये भी कहा कि कोलकाता ने स्टडी को टॉप किया, 9 अलग सिटीज़ यहाँ पर चूज़ की गई थी, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, घाना, चाइना, इन सब कंट्रीज़ में, लेकिन इंडिया की कोलकाता ने इसको यहाँ पर टॉप किया। कोलकाता का जो मेट्रोपॉलिटन एरिया है जिसको ग्रेटर कोलकाता कहते हैं, वो लगभग 14 मिलियन लोग वहाँ पर रहते हैं और इस तरीके से ट्रांसपोर्ट ने वहाँ पर जो है वो मदद की। इन्होंने कहा कि कोलकाता के अंदर मल्टीपल पब्लिक ट्रांजिट सिस्टम यहाँ पर मौजूद हैं, okay, including comfortable public buses मौजूद हैं, गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी अच्छा है, यानी कि गवर्नमेंट की पॉलिसी सपोर्ट भी अच्छा है, सस्टेनेबल मोबिलिटी सॉल्यूशंस हैं और क्लाइमेट फ्रेंडली जो मोबिलिटी सॉल्यूशंस यहाँ पर आपके अवेलेबल कराए जा रहे हैं। ओके, तो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के 12 तरीके के मेथड यहाँ पर मौजूद हैं, जिसकी वजह से क्लीन, ग्रीन और अफोर्डेबल, साथ ही साथ सस्टेनेबल तरीके का पब्लिक ट्रांसपोर्ट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। ये सब आर्टिकल आपको मिलेंगे।
उसके बाद आगे यहाँ पर देखें तो यहाँ पर बेसिकली हुआ क्या है कि ये एक जगह है, आप ज़्यादा डिटेल में ना जाएं तो सही है। और ये जो जगह है यहाँ पर आपको मिलेगा कि क्लाइमेट चेंज के कारण या Erratic ocean currents के कारण जो फिशरिंग कम्युनिटी है उसको कुछ नुकसान यहाँ पर हो रहा है। जस्ट दो लाइन की चीज़ें हैं, इसको जल्दी से देख करके यहाँ पर ख़त्म करते हैं। बेसिकली ओशियन करंट्स की बात करें तो आपको देखने के लिए मिलेगा क्लाइमेट चेंज की वजह से इनकी जो फ्लो है या फिर ओशियन करंट्स की जो इंटेंसिटी है वो यहाँ पर तेज़ हो रही है, जिसकी वजह से फिशरीज़ पर कुछ नुकसान यहाँ पर हो रहे हैं। सबसे पहला नुकसान इसकी वजह से फ्यूअर कैचेस देखने के लिए मिल रहे हैं, मतलब फिशरीज़ का जो प्रोडक्शन है वो यहाँ पर आपका कम हो गया है। इसकी वजह से आपको मिलेगा और ज़्यादा साइक्लोन्स आते हैं और साइक्लोन आने की वजह से ये चीज़ें और ज़्यादा वर्स्ट यहाँ पर हो जाती हैं। ओके, दूसरी चीज़ ये भी है कि वेदर एकदम से चेंज यहाँ पर हो रहा है तो बोट जो है वो आपकी नज़दीक टिक नहीं पाती किनारे पर, ठीक है। दूसरा चैलेंज यहाँ पर आपको जस्ट याद रखने की कोशिश करो, क्या क्या चैलेंजेस हैं याद क्या रखना है ये आप क्लियर भी कर सकते हो ऐसे ही। ओके, इन्होंने कहा कि जब हम अपना फिशिंग नेट पानी में छोड़ते हैं तो ओशियन करंट्स के कारण वो बहुत दूर तक चला जाता है, लगभग दो किलोमीटर तक यहाँ पर आपका बह जाता है और हमें जो है वो फिशरीज़ यहाँ पर नहीं मिलती। Drag them nets one और two kilometre away from a few minutes, एक मिनट में ओशियन करंट्स के कारण चला जाता है। इन्होंने कहा कि रिवर करंट्स हम देख तो सकते हैं लेकिन हम उनकी स्पीड का अंदाज़ा यहाँ पर नहीं लगा सकते और क्लाइमेट चेंज के कारण उनकी जो स्पीड है वो और ज़्यादा तेज़ी से यहाँ पर बदल रही है। Currents are becoming increasingly powerful nowadays. Okay, इन्होंने ये भी कहा कि जो फिशर्स हैं वो भी बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। हमारे यहाँ तीन सीज़न होते हैं जिसमें मछलियाँ यहाँ पर पकड़ी जाती हैं, एक है आपका मथी, एक है आपका सोरा और एक है आपका पारा। तो ऐसा भी पूछा जाता है कभी-कभी कि दिस मथी, शोरा एंड पारा यहाँ पर क्या है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि फ़िश जो हैं वो सरफेस पर आती हैं ड्यूरिंग दिस सीज़न. तो ये सीज़न है जहाँ पर आपके फिशर्स जो हैं इनको यहाँ पर यूज़ करते हैं। ओके, और थोड़ा सा प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ये चीज़ों को यहाँ पर आप ध्यान रखने की कोशिश करें और ये चीज़ें आपको मिलेंगी। और इन्होंने ये भी कहा कि हम बेसिकली जो लार्ज क्वांटिटी ऑफ फ़िश है वो अब आसानी से यहाँ पर नहीं मिलती है, लेस फ़िश यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स है जो नीले नीले रंग में हाईलाइट हुई हैं फिशिंग कम्युनिटी के लिए, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं तो आप देख सकते हो। ज़्यादा बड़ा आर्टिकल नहीं, आगे चलते हैं। इस आर्टिकल के अंदर रिपोर्ट यहाँ पर रिलीज़ की गई, ग्लोबल विंड एनर्जी रिपोर्ट एक तरीके से इसका यहाँ पर नाम है, नाम है Global wind report 2022 और ये रिलीज़ की गई ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा। इन्होंने कहा पूरी दुनिया में जितनी विंड एनर्जी हम यहाँ पर जनरेट कर रहे हैं, 2021 में हमने 94 गीगा what के करीब यहाँ पर बिजली जो है वो जनरेट की विंड एनर्जी से, याद रखना विंड एनर्जी की बात कर रहे हैं, उसकी चार गुना ज़्यादा बिजली हमें जनरेट करनी पड़ेगी अगर हम 2050 तक नेट ज़ीरो यहाँ पर होना चाहते हैं तो, या हायर ग्रोथ देखना चाहते हैं तो लगभग चार गुना तक हमें अपनी कैपेसिटी को इम्प्रूव करना पड़ेगा।
इन्होंने कहा चलो कैपेसिटी इंप्रूव कर लेंगे, लेकिन उसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं, चैलेंजेस हैं। तो इन्होंने कहा कि बहुत सारे बैरियर्स हैं जिससे ग्रोथ नहीं हो पा रही है। जैसे बहुत सारी पॉलिसीज़ तो हैं लेकिन वो सब पॉलिसीज़ इनकन्सिस्टेंस हैं, सरकार टिकी नहीं रह सकती इन पॉलिसीज़ पर। और बेसिकली जो एम है वो शॉर्ट टर्म है, आप लॉन्ग टर्म एम बना करके काम यहाँ पर कीजिए। दूसरा ये भी बताया कि जो मार्केट हैं वो अच्छी तरीके से डिज़ाइन यहाँ पर नहीं किए गए, बैंकेबल रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स, आ, के लिए लोन भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो पाते हैं, और स्पेशली विंड एनर्जी सेक्टर के लिए। तीसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है और, अ, ट्रांसमिशन बॉटलनेक्स भी आपको मिलेंगे। चौथा, इन्होंने ये भी कहा कि inadequate industrial and trade policies की कमी भी देखने के लिए मिल रही है, और जो रिन्यूएबल टेक्नोलॉजीज़ हैं वो आपकी अलग-अलग तरीके के पॉलिटिकल एजेंडाज में फंसी हुई यहाँ पर रहती हैं। इन्होंने ये कहा कि 2021 में हमने 33, अ, यानी कि आप देखो 94 के करीब जो है वो, अ, अ, गीगावाट एनर्जी यहाँ पर जनरेट की, जिससे कि टोटल जो विंड पावर है वो लगभग इतनी हो गई है आठ सौ सैंतीस gigawatt year on year basis पर, लगभग 12% की एनुअल ग्रोथ के साथ हमने इतनी यहाँ पर कर ली। इंडिया ने 2021 में कितनी विंड एनर्जी यहाँ पर आपकी प्रोड्यूस की, तो 1.4 गीगावाट। उससे पिछले साल हमने 1.1 गीगावाट की थी, यानी कि हमने बढ़ोतरी तो यहाँ पर की है। Ministry of renewable new and renewable energy ने कहा है कि 2022 तक 5 गीगावाट की कैपेसिटी हम यहाँ पर जनरेट करने लगेंगे और 2030 तक हर साल लगभग 30 गीगावाट यहाँ पर जनरेट करेंगे। और स्पेशली जो है वो हम काम कर रहे हैं ऑफशोर विंड एनर्जी फैसिलिटीज़ के अंदर। ऑफशोर विंड एनर्जी फैसिलिटीज़ का मतलब ये होता है कि हम सी के अंदर विंड फैसिलिटी यहाँ पर लगाएंगे और सी में जो विंड यहाँ पर चलती हैं उनसे हम एनर्जी को यहाँ पर जनरेट करेंगे। इंडिया के अंदर ये भी कहा गया है कि पोटेंशियल तो काफ़ी ज़्यादा है, लगभग छिहत्तर हज़ार किलोमीटर की कोस्ट लाइन है, छिहत्तर सौ किलोमीटर की कोस्ट लाइन है सॉरी, और उससे हम लगभग 127 गीगावाट के करीब ऑफशोर विंड एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। और मतलब पोटेंशियल तो ज़्यादा है, लेकिन वही बैरियर्स मैंने आपको बताए, सेम बैरियर्स इंडिया में भी वर्क करते हैं और इस तरीके से काम यहाँ पर चलेगा। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे। ये न्यूज़ आप लोगों के सामने आ जाती है, छोटी सी न्यूज़ आपको पता होनी चाहिए। एक, अ, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के अंदर बेसिकली फॉरेस्ट हैं जिसका नाम है हसदेव। ओके, तो हसदेव नाम के जो फॉरेस्ट हैं, अ, अ, वहाँ पर माइनिंग प्रोजेक्ट जो हैं उनको ग्रीन सिग्नल दिया गया। तो जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं वो सामने आए और इन्होंने इस चीज़ को कहा कि भाई ये गलत है, आप माइनिंग प्रोजेक्ट्स को इजाज़त मत दीजिए। तो जो हसदेव, अ, फॉरेस्ट हैं वो बेसिकली छत्तीसगढ़ की कोरबा, सरगुजा और ये सब डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में है, लगभग 1,70,000 हेक्टेयर में यहाँ पर फैले हुए हैं। एलिफेंट के लिए सिग्निफिकेंट माइग्रेटरी कॉरिडोर के रूप में वर्क करते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर याद रखिएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपकी हसदेव रिवर भी जो है वो बहती है, उसका सारा का सारा कैचमेंट एरिया इस फॉरेस्ट एरिया के अंदर में आ जाता है।
हसदेव जो है वो महानदी की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है और इसको नो गो जोन भी यहाँ पर डिक्लेयर किया गया था, यानी माइनिंग यहाँ पर अलाउ नहीं थी सेंटर के द्वारा 2009 में। उसके बावजूद लिखा हुआ डेस्पाइट दिस माइनिंग जो है इस रीजन में आपकी कंटिन्यू हो रही है, जबकि ये नो गो जोन के रूप में आपका है। ओके, तो याद रखो कहाँ पर है हसदेव वगैरह, ये सब छत्तीसगढ़ में है और इम्पोर्टेंस क्या है इसका। उसके बाद ये आर्टिकल आ जाता है, इस आर्टिकल में लिखा हुआ है एक बेसिकली पेपर यहाँ पर रिलीज़ किया गया। उस पेपर के अंदर, पेपर का नाम था feeling the heat adapting to climate change in Middle East and Central Asia. Okay, ये आपका रिलीज़ किया गया और ये जो स्पेशली फोकस कर रहा है मिडिल ईस्ट सेंट्रल एशिया की तरफ। और इस और, और पेपर के अंदर ये कहा गया कि जो मिडिल ईस्ट सेंट्रल एशिया की कंट्रीज़ हैं वहाँ पर क्लाइमेट डिजास्टर बहुत तेज़ी से यहाँ पर आ रहे हैं। मतलब पहले देर देर में आते थे, अब बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर आ रहे हैं वेस्ट सेंट्रल एशिया के अंदर। Compare to other region climate disaster ज़्यादा हैं। ये जो पेपर है ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा रिलीज़ किया गया। आईएमएफ के अंदर लगभग 190 से ज़्यादा कंट्रीज़ यहाँ पर आ जाती हैं। इन्होंने कहा कि वेस्ट सेंट्रल एशिया के अंदर तेज़ी से क्लाइमेट डिजास्टर यहाँ पर आ रहे हैं। ओके, बहुत सारे लोगों को नुकसान पहुंचता है, बहुत सारे लोग डिस्प्लेस हो जाते हैं, कई की डेथ हो जाती है और इकोनॉमिक डैमेज भी यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। इन्होंने कहा कि जो मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशिया का रीजन है ये हॉटस्पॉट बन चुका है क्लाइमेट चेंज के लिए। क्लाइमेट चेंज के जितने भी इम्पैक्ट होते हैं सबसे ज़्यादा इस रीजन पे यहाँ पर होते हैं, चाहे वो कोई भी इम्पैक्ट यहाँ पर हो, इकोनॉमिक हो, इकोलॉजिकल हो, सारे इम्पैक्ट आपको मिलेंगे। स्पेशली जो कंट्रीज़ हैं अफ़गानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान, जहाँ पर हर समय कोई ना कोई दिक्कतें रहती हैं, ओके, वो कंट्रीज़ भी सबसे ज़्यादा मार झेलने हैं क्लाइमेट रिस्क की। अब यहाँ पर एक रिपोर्ट का जिक्र हुआ, ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स। ये जो इंडेक्स है, ये रिपोर्ट है, ये ग्रीन वॉच के द्वारा यहाँ पर दी जाती है और इसने जो है वो अफगानिस्तान, ईरान, पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा वल्नरेबल बताया क्लाइमेट चेंज के लिए। ओके, हायर टेम्परेचर्स हैं, Erratic प्रेसिपिटेशन है, क्लाइमेट डिजास्टर्स हैं, ये सब सोशियो इकोनॉमिक कॉस्ट को भी यहाँ पर बढ़ावा देते हैं। मतलब नुकसान तो होगा, हर फील्ड में नुकसान यहाँ पर होगा। तो ये रिपोर्ट यहाँ पर आपकी रिलीज़ की गई। आपको जस्ट याद रखना है कि भाई सबसे ज़्यादा जो क्लाइमेट डिजास्टर की इंटेंसिटी है या फिर फ्रीक्वेंसी है वो आपकी वेस्टर्न सेंट्रल एशिया में पड़ने वाली है, specially Middle East Central Asia भी आप इसको समझ सकते हो। रिपोर्ट रिलीज़ की गई आईएमएफ के द्वारा। ये सब पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखने हैं।
तो दोस्तों आगे की जो खबरें हैं वो कुछ इस तरीके की हैं। ऑक्सफैम ने अपनी रिपोर्ट दी, हर बार पॉवर्टी इनइक्वालिटी पर रिपोर्ट यहाँ पर जनरेट होती रहती है। तो इसके अंदर इन्होंने यहाँ पर बताया कि 2022 में एक्सट्रीम पॉवर्टी में लगभग क्वार्टर बिलियन लोग जो हैं वो चले जाएंगे। Okay, quarter billion people will face extreme poverty in 2022, क्योंकि रिच जो है वो और ज़्यादा रिचर यहाँ पर होते चले जा रहे हैं। अलग अलग कारण हो सकते हैं, रशिया यूक्रेन के इन्वेजन का खास जिक्र यहाँ पर जो है वो किया गया, और भी इंटरनेशनल जो सिनेरियोज हैं वो भी चेंज हो रहे हैं। अब, अब ये तो चलो ठीक है कि पॉवर्टी यहाँ पर पॉवर्टी इनइक्वालिटी जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ रही है और ज़्यादा, लेकिन इन्होंने यहाँ पर जो हमारे काम की चीज़ दी है वो दी है economic rescue plan. Five approaches दिए हैं जिसकी मदद से हम जो है वो इस तरीके की जो चीज़ें हैं, अ, मतलब पॉवर्टी इनइक्वालिटी को रिड्यूस यहाँ पर कर सकते हैं।
और पहला इन्होंने यहाँ पर बताया कि जो आपके स्टेपल फूड हैं उनमें आपका जो वैल्यू एडेड टैक्स है उसमें कट होने चाहिए, मतलब टैक्सेस वगैरह का प्रोविज़न फूड क्रॉप्स पर यहाँ पर कम से कम होना चाहिए। और साथ ही साथ इन्फ्लेशन से पुअर्स को बचाने के लिए भी आपका देखेंगे कि कैश ट्रांसफ़र को as a support income provide कराया जाना चाहिए। आप लिख सकते हैं अगर आपको दिमाग में कुछ भी नहीं आए कि भाई पॉवर्टी इनइक्वालिटी को कम करने के लिए क्या किया जाए, बहुत अच्छे अच्छे प्रोविज़न यहाँ पर दिए गए। दूसरा प्रोविज़न ये है कि वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ है, जो low and middle income countries को आप लोन देते हैं उनके डेप्ट पेमेंट कैंसिल किए जाएं 2022-23 के लिए। This is something like loan waiver. Okay, उसके बाद इन्होंने यहाँ पर कहा अगर ऐसे पर्सन हैं जिनकी पर्सनल वेल्थ 5 मिलियन डॉलर से ऊपर की है तो उनके ऊपर 2% टैक्स लगना चाहिए, जिनकी वेल्थ 1 बिलियन डॉलर से ज़्यादा की है उन पर 5% टैक्स लगना चाहिए, जिनकी वेल्थ उससे ज़्यादा है उस पर और ज़्यादा टैक्स लगना चाहिए। मतलब इस तरीके से इतना पैसा जनरेट हो जाएगा कि हम पॉवर्टी से लगभग 2 बिलियन लोगों को सेव कर सकते हैं। आपके सारा डाटा याद नहीं रहने वाला, बट आप अंदाजन लिख सकते हो, आप 5 मिलियन की जगह 10 मिलियन कर दो ना, अभी ये चीज़ें लागू नहीं हो रही हैं लेकिन हम कर सकते हैं। चौथी ये है कि I M F, I M F अपनी एस डी आर बास्केट यहाँ पर उससे पैसा कंट्रीज़ को देता है, ओके, कंट्रीब्यूशन के बेस पर। तो स्पेशल ड्राइंग राइट्स जो यहाँ पर दिए जाते हैं आईएमएफ के द्वारा, उनमें डेप्ट एंड कंडीशनल फ्री जो है एलोकेशन यहाँ पर किया जाना चाहिए। ये मुद्दा क्या है एसडीआर का, ये अलग से पढ़ने की चीज़ है, बट फिलहाल यहाँ पर इसको एज अ सोल्यूशन जो है वो हम देख लेते हैं। साथ ही साथ जो लोअर इनकम कंट्रीज़ है उनमें जो इमरजेंसी सपोर्ट है उसको भी प्रोवाइड किया जाना चाहिए और वो जो प्रोवाइड करा रहे हैं उसको इंक्रीज़ करना पड़ेगा। ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए हो जाती हैं, किसी भी एग्जाम में एसए पेपर में लिखने के लिए बीच में काम में आ सकती हैं। ये वाला न्यूज़ आ जाती है आगे, और इसमें आपको Time banking के बारे में बताया गया है और Time banking के अंदर टाइम बैंक का कंसेप्ट है और साथ ही साथ टाइम पॉवर्टी का भी कंसेप्ट है। ये कंसेप्ट इस चीज़ को दिखाता है कि जो अनपेड लेबर यहाँ पर किया जाता है बाय वुमेन्स, जो कि हाउस होल्ड लेवल पर होता है और उसके लिए उनको कोई पे नहीं मिलता, तो उसके लिए हम Time banking का कंसेप्ट ला सकते हैं। ओके, अब ये कंसेप्ट है क्या, तो इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, लेकिन आपको इसको समझने की कोशिश करनी पड़ेगी। देखो, एक term I time poverty. Time poverty का मतलब है कि हम अनपेड वर्क इतना ज़्यादा कर रहे हैं या फिर डोमेस्टिक केयर वर्क इतना ज़्यादा कर रहे हैं कि हमें अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यानी पेड वर्क करने के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है। This is called time poverty. Okay, फिर आया इसके बाद Time banking का कंसेप्ट। ट्रेडिशनली क्या है कि जितने भी हाउस होल्ड के काम हैं वो सब, अ, आपके वुमेन्स के द्वारा परफॉर्म किए जाते थे। ओके, तो वुमेन के पास टाइम नहीं होता था, मतलब वुमेन is time poor, यानी कि टाइम पुअर का मतलब समझ गए ना, उसके पास पेड वर्क के लिए टाइम नहीं बचता था। एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, अ, आपका लिमिटेड था by time poverty. Okay, time poverty के द्वारा एम्पावरमेंट बहुत ज़्यादा लिमिटेड था, इसी वजह से आपका Time banking का कंसेप्ट यहाँ पर आपका जनरेट किया गया। Time banking का कंसेप्ट जो है वो एज ए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट यहाँ पर देखा जाता है अनपेड एक्टिविटीज़ के लिए। मान लो एक घंटे का आपने अनपेड वर्क किया तो इसका मतलब है आपको एक टाइम क्रेडिट अवेलेबल कराया जाएगा। This is something like एक डॉलर। ओके, आपको एक डॉलर यहाँ पर इस तरीके से प्रोवाइड किया जाएगा, बट एक डॉलर is a physical, आप उसको खर्च भी कर सकते हो वगैरह वगैरह। यहाँ पर this time credited is a
आप कह सकते हो this is not physical. Okay, तो ये चीज़ें हैं कि टाइम क्रेडिट आप इस तरीके से होगे और आप इसके ज़रिए किसी और से काम कराओ और अपने टाइम जो क्रेडिट हैं वो दूसरे को शेयर कर दो। ओके, ये इस तरीके से काम यहाँ पर होता है। इससे क्या है, जैसे मेड है ना, सेम मेड वाला कंसेप्ट है, आपने मेड रखी और उसको आप पैसे दे रहे हो, ऐसे ही पैसे ना दे करके आप टाइम क्रेडिट यहाँ पर जो है वो दोगे। जिसके पास जितने ज़्यादा टाइम क्रेडिट यहाँ पर हो जाएंगे उतना ही दिखाएगा कि अ, कितना ज़्यादा अनपेड वर्क उसके द्वारा यहाँ पर जो है वो किया जाता है। तो ये कुछ टाइम, अ, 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 इसका कंसेप्ट है, कोई खास कंसेप्ट यहाँ पर नज़र नहीं आता। ओके, और ये जो है टाइम बैंक, ये इसी तरीके के बैंक होंगे जो कि इन वुमेंस को या फिर जो भी वुमेंस इसके अंदर में इन्वॉल्व हैं, टाइम शेयरिंग कर रही हैं, उन सभी को टाइम क्रेडिट एलोकेशन का काम यहाँ पर करेंगे। ये एक पूरी तरीके से सेटअप होगा, ये एक नेटवर्क होगा और इस तरीके से वर्क करेगा। इससे वुमेंस को बेनिफिट होंगे, उनकी फैमिलीज़ को भी बेनिफिट होंगे, उनकी कम्युनिटीज़ को भी बेनिफिट होंगे। जो वुमेन बाहर आपका पेड वर्क कर सकती हैं वो यहाँ पर, अ, जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करें, मतलब पेड वर्क यहाँ पर कर सकती हैं और उनके जो टाइम क्रेडिट्स हैं वो आपके शेयर कर दिए जाया करेंगे दूसरों के साथ। ओके, मैं फिर से कह रहा हूँ, नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं, बट एज अ सोल्यूशन आप जस्ट लिख सकते हो this term time poverty, आप इस टर्म को यूज़ कर सकते हो। जस्ट पूरा कहीं कुछ नहीं पूछा जाएगा, लेकिन आप जस्ट इस टर्म को यूज़ कर सकते हो कि what is this time poverty. आपसे सॉल्यूशन पूछा जाए अनपेड वर्क के बारे में तो आप जस्ट टाइम, अ, क्रेडिट और टाइम बैंकिंग के कॉन्सेप्ट को, अ, आप इसके बारे में ज़्यादा नहीं लिखना, सिर्फ मेंशन कर सकते हो। ओके, तो ये काम आप कर सकते हो, इसीलिए ये आर्टिकल जो है थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आर्टिकल आता है, लिखा हुआ है no land for tribals displaced by Maoist Salwa Judum Salwa Judum Judum conflict. Okay, तो ये बात यहाँ पर आई, ये बेसिकली एक कन्फ्लिक्ट हुआ था और इस कन्फ्लिक्ट के बाद जो लोग डिस्प्लेस हो गए, जो भी ट्राइबल्स थे, उनको कोई भी लैंड ऑफर नहीं करने के लिए सेंटर ने यहाँ पर कहा है। जितने भी एक्टिविस्ट हैं वो सब कह रहे हैं भाई ये क्या कर रहे हो, ये तो गलत है, ट्राइबल्स को रिहेबिलिटेट करना चाहिए और आप सीधे सीधे कह रहे हो कि कोई ज़मीन इस कन्फ्लिक्ट के कारण नहीं दी जाएगी। बात क्या हुई, लगभग पचास हज़ार ट्राइबल्स थे छत्तीसगढ़ के, ये आपके आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में फिली हुए, मतलब इनको फोर्स्ड, अ, करना पड़ा, मतलब इनको एक तरीके से आपको डिस्प्लेस यहाँ पर किए गए, अपनी मर्जी से नहीं हुए। ये आपका हुआ था माओसिस्ट Salwa-Judum conflict 2005 में, और, अ, जो भी लोग यहाँ से आपके, अ, अ, डिस्प्लेस किए गए उनको कोई भी लैंड एंटाइटलमेंट्स यहाँ पर नहीं दिए जाएंगे। ये डिसीजन यहाँ पर लिया गया union minister of, uh, tribal affair के द्वारा। ओके, तो ये जो ट्राइबल्स हैं ये आपके चूंकि नेशन के अंदर ही रहे तो इनको कैटेगराइज किया गया है एज इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल, यानी कि आईडीपी। और इस आईडीपी का मतलब ये है कि आपका जो फॉरेस्ट राइट एक्ट है, ओके, 2006 का, उसका सेक्शन 3.1 यहाँ पर ये कहता है कि अगर कोई भी ट्राइब डिस्प्लेस होती है तो उनको राइट जो हैं वो उनके दिए जाएंगे और साथ ही साथ मतलब जो भी डिस्प्लेस हुए हैं उनको अल्टरनेटिव लैंड भी अवेलेबल कराई जाएगी। अब जितने भी एक्टिविस्ट हैं वो सब इसी पॉइंट को लेकर के मिनिस्टर के पास गए, बोले भाई इसके तहत आप उनको एडिशनल जो अल्टरनेटिव लैंड है वो अवेलेबल कराइए, उनके राइट को आपको अवेलेबल कराना पड़ेगा। लेकिन मिनिस्टर अर्जुन मुंडा ने कहा कि जो इंटरनल डिस्प्लेस्ड पीपल हैं, आई डी पीज़ हैं, उनको आप एफ आर ए के सेक्शन, अ, अ, इस 3.1 के अंदर लैंड ग्रांट नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो डिस्प्लेसमेंट है ये गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के कारण नहीं हुआ है। साफ-साफ इन्होंने यहाँ पर कहा है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के कारण किसी भी ट्राइबल का डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ है, जिसकी वजह से ये फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 के अंदर में नहीं आते, इसीलिए इनको कोई भी अल्टरनेटिव लैंड अवेलेबल नहीं कराई जाएगी। ओके, तो क्या कहता है एफ आर ए का, अ, सेक्शन नंबर 3, ये कहता है कि ये, अ, ये जो आपका सेक्शन है ये ट्राइबल पीपल्स पर एप्लीकेबल है जो कि डिस्प्लेस किए गए हैं, ध्यान से सुनिएगा, because of, because of diversion of government land for development and industrial project. उनकी ज़मीन पर गवर्नमेंट ने यहाँ पर लैंड या development project, industrial project launch किए हैं और साफ-साफ लिखा हुआ है not for those who fled because of conflict, जो कि कन्फ्लिक्ट के कारण फ्री हुए हैं उनके लिए कोई लैंड का प्रोविज़न नहीं है। तो यही सब बातें हैं। और, अ, एक्टिविस्ट फिर भी कह रहे हैं, एक्टिविस्ट का कहना यह है कि भाई ट्राइबल जो हैं वो सही बात है आपका कि कन्फ्लिक्ट के कारण डिस्प्लेस हुए हैं, बट वो जो कन्फ्लिक्ट था जिसका नाम था Salwa-Judum, ये एक स्पे-, स्टेट स्पॉन्सर्ड मिलिशिया था, ठीक है, ये एक state sponsored, अ, अ, बेसिकली मिलिट्री एक्टिविटीज़ थी, जिसकी वजह से जो ये लोग हैं वो इलीगली इविक्ट किए गए, डिस्प्लेस किए गए और इसीलिए उनको उनकी ज़मीन मिलनी चाहिए। देखो मिलेगी नहीं मिलेगी वो सब सुप्रीम कोर्ट और इन सरकारों पर छोड़ दो, आपका जस्ट काम था this area Salwa-Judum conflict, yes आपको इसके बारे में जस्ट एक दो पॉइंट यहाँ पर पता होना चाहिए जो कि हमने यहाँ पर देखा। ये सब चीज़ें न्यूज़ में हैं, कहीं नहीं मिलेंगी, सिर्फ यहीं पर ही मिलेंगी। उसके बाद अगला आर्टिकल आ जाता है और अगले आर्टिकल में साफ-साफ लिखा हुआ है डब्ल्यू एच ओ की फर्स्ट एवर पेंडेमिक ट्रीटी जो है वो यहाँ पर बनाने की बात चल रही है। डब्ल्यू एच ओ की जनरल असेंबली की मीटिंग हो रही थी, वहाँ पर इस बात के ऊपर जिक्र हुआ कि पहली जो है वो पेंडेमिक ट्रीटी हम यहाँ पर बनाएंगे और एक्सपर्ट्स इस बात को कह रहे हैं कि हमें इसके अंदर अकाउंटेबिलिटी इक्विटी का ध्यान रखते हुए ये काम करना पड़ेगा। तो फर्स्ट राउंड पब्लिक हियरिंग का यहाँ पर ट्रीटी का करंटली जो है वो चल रहा है और उम्मीद की जा रही है जो फर्स्ट एवर पेंडेमिक ट्रीटी बननी है ये 2024 तक यहाँ पर पूरी हो जाएगी। ओके, अब, अब इसके अंदर अगर आप यहाँ पर गौर से देखें तो आपको पता चलेगा कि हमारे पास एक, अ, जो रेगुलेशंस हैं वो पहले से ही मौजूद हैं पेंडेमिक को हैंडल करने के लिए। देखो साफ-साफ लिखा हुआ है कि suggestions range from accountability to the more power to the developing countries. ये जो फर्स्ट एवर पेंडेमिक ट्रीटी यहाँ पर बन रही है इसके अंदर बात ये कही गई कि सबसे ज़्यादा जो अकाउंटेबिलिटी है, पावर्स हैं, वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को दी जानी चाहिए। इन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास जो International Health regulations हैं जो कि हमने 2005 में एडोप्ट की थी, ओके, सार्स आउटब्रेक हुआ था 2003 2002 में, उसके बाद हमने IHR यानी International Health regulations release की थी पेंडेमिक से डील करने के लिए कि आने वाले समय में कोई पेंडेमिक आएगा तो उससे लड़ पाएंगे। उसके फेलियर के बारे में दिखाई दिया, लिखा हुआ है इनसफिशियंसी। ओके, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आपको जस्ट इस, अ, आर्टिकल के अंदर International Health regulations के बारे में पता होना चाहिए। ये जो हेल्थ रेगुलेशंस हैं 2005 में अडॉप्ट की गई, सार्स आउटब्रेक के बाद ये अडॉप्ट की गई। साथ ही साथ ये प्रोवाइड करती हैं एक लीगल, याद रखना ये एक लीगल फ्रेमवर्क है, लीगल बाइंडिंग इंस्ट्रूमेंट है जितनी भी कंट्रीज़ हैं including India, on how to proceed in such events. जो पेंडेमिक जैसे इवेंट्स आएंगे इनसे कैसे लड़ोगे। तो जो International Health regulations हैं यानी HIR पहली बार अडॉप्ट की गई वर्ल्ड हेल्थ असेंबली 1969 में, जब से लेकर के चलती आ रही हैं, लेकिन हाल ही में जो रिवाइज की गई हैं वो 2005 में रिवाइज की गई हैं। लीगली बाइंडिंग इंस्ट्रूमेंट है इंटरनेशनल लॉ के। एम यह है कि इंटरनेशनल कोलैबोरेशन को बढ़ाना है। किस चीज़ के लिए इंटरनेशनल कोलैबोरेशन को बढ़ाना है? तो जितने भी आपकी इंटरनेशनल डिजीज़ होंगी, ठीक है, लाइक ये कोविड वगैरह टाइप की, इनको प्रिवेंट करना है, प्रोटेक्ट करना है, कंट्रोल करना है और प्रोवाइड कराना है पब्लिक हेल्थ रेस्पॉन्स या सपोर्ट। ओके, तो ये जो है वो ओनली इंटरनेशनल लीगल ट्रीटी है जो कि आपको इस तरीके से एम्पावर करती है, ग्लोबल सर्विलियंस सिस्टम के रूप में यहाँ पर ये वर्क करती है। 2005 में आई, 2007 में इन फोर्स आई, 2005 में एडोप्ट की गई। इससे पहले 69 में आपको देखने के लिए मिलेगा कि, अ, ये एडोप्ट भी की गई थी और 196 बाइंडिंग कंट्रीज इसके अंदर में इंक्लूड है। तो जो करंट पेंडेमिक यहाँ पर आया जिसको कह रहे हैं कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन ने बताया कि भाई जो IHR है इसके अंदर बड़ी खामियां हैं, इसके इंप्लीमेंटेशन और इसके एप्लीकेशन में बहुत सारी कमियां नज़र आ रही हैं। That is believe कि ये बेस्ट एड्रेस करेगा, ओके, बट हमें पता चला कि भाई ये कोई अच्छा काम यहाँ पर नहीं कर रहा है। तो इसकी जो अकाउंटेबिलिटी पर सवाल उठे, इसकी अकाउंटेबिलिटी पर सवाल उठे और उसी चक्कर में आपको देखने के लिए मिलेगा कि डब्ल्यू एच ओ जो है वो अपनी पहली जो है वो पेंडेमिक ट्रीटी बनाने की कोशिश यहाँ पर कर रहा है। 2024 तक ये बन जाएगी क्योंकि IHR ने कुछ खास काम यहाँ पर किया नहीं। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए इतना, अ, कि what is this IHR, okay, और किस तरीके से ये सब चीज़ें यहाँ पर हुई। आप देख सकते हैं कि इसी के अंदर आता है public health emergency of international concern, okay, PHEIC। जो public health emergency of international concern है वो डिफाइन की गई है इन IHR के अंदर, यानी कि जो International Health regulations हैं इन्होंने साफ-साफ डिफाइन किया है कि एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट यहाँ पर अगर आ जाए जिससे पूरी पब्लिक को एक हेल्थ रिस्क उत्पन्न हो जाए, ठीक है, सभी स्टेट्स, सभी पार्टीज, इंटरनेशनल स्प्रेड होने लगे डिजीज़ का और potentially require a coordinated international response, और उस डिजीज़ के लिए कोऑर्डिनेटेड इंटरनेशनल रेस्पॉन्स की ज़रूरत पड़ने लगे तो उस डिजीज़ को public health emergency of international concern declare किया जाता है। याद रखना PHEIC के अंदर बेसिकली तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं। पहला है सीरियस, सडन और अनयूजुअल अनएक्सपेक्टेड जो है वो राइज होना चाहिए, जैसे कोविड नाइन्टीन में देखने के लिए मिला, अचानक से पूरी दुनिया में फैला। ओके, कैरीज इम्प्लीकेशन यानी कि पब्लिक हेल्थ पर बहुत बुरा असर पड़ना चाहिए। स्टेट्स के जो नेशनल बॉर्डर्स हैं वो सभी के सभी मतलब भारी मात्रा में अफेक्शन होना चाहिए। May require immediate international action. तो ये जो है वो आपसे पूछा जा सकता है कि which of the following are, uh, पॉइंट्स जो कि इस चीज़ को डिटरमाइन करते हैं कि public health emergency of international concern होगी या नहीं होगी। ओके, तो देख सकते हो H one N one swine flu pandemic को डिक्लेयर किया गया। ओके, ऐसे ही आपको मिलेगा कि कीवू इबोला पेंडेमिक है, जीका वायरस आउटब्रेक है, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक इसके अंदर में इंक्लूड है, तो आपको ये भूलना नहीं है बिल्कुल भी। ओके, तो ये आपको इतना याद रखना है। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं आगे, और आगे देखने के लिए मिलेगा एक जगह का नाम जो कि मैच ऑफ द फॉलोइंग में पूछी जा सकती है, जलपाईगुड़ी। ठीक है, जलपाईगुड़ी कहाँ पर है तो ये आपको पता चलेगा कि जलपाईगुड़ी जो है वो वेस्ट बंगाल के अंदर है। और जलपाईगुड़ी में बेसिकली आपको देखने के लिए मिलेगा कि इलीगल ट्रैफिकिंग के केसेस बहुत ज़्यादा निकल करके आ रहे हैं। देखो इंडिया में कंगारूज नहीं पाए जाते, सिंपल सी बात है, लेकिन जलपाईगुड़ी जो है वहाँ पर कंगारूज देखने के लिए मिल रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि इंट्रोड्यूस तो उन्हें किया नहीं गया, क्योंकि इंट्रोड्यूस किया जाता तो अथॉरिटीज़ की नज़र में रहता, लेकिन यहाँ पर कंगारूज जो है वो देखने के लिए मिले, जो कि साफ-साफ दिखाता है कि जलपाईगुड़ी में इलीगल जो है वो वाइल्ड लाइफ ट्रैकिंग ट्रैफिकिंग जो है वो हो रही है। ओके, तो साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है कि नॉर्थ बंगाल का टाउन है और जो एक ट्रांजिट पॉइंट है बेसिकली, यहाँ पर रिसेंट डेवलपमेंट्स भी हुए हैं और यहाँ पर नज़र रखने की काफ़ी सख्त ज़रूरत है। लिखा हुआ है कि जलपाईगुड़ी न्यूज़ के अंदर है क्योंकि सात कंगारू जो हैं वो रिकवर किए गए हैं, जिनमें से कि चार तो मर भी गए हैं। देखो हैबिटेट सुटेबल होना चाहिए, इंडिया में पाए जाते हैं, अगर इंडिया में कंगारू का हैबिटेट सुटेबल होता तो। ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं क्योंकि वहाँ का हैबिटेट सुटेबल है। चार यहाँ पर मर गए, सात आए, किस तरीके से आए भाई, इलीगल ट्रैफिकिंग की वजह से आए, तभी देखने के लिए मिले हैं। जलपाईगुड़ी रूट जो है वो ट्रैफिक करने के लिए यूज़ किया जा रहा है वाइल्ड लाइफ को, mainly China, Vietnam, Cambodia, Laos, Thailand, Bangladesh, Persian Gulf countries तक भी कनेक्ट है ये आपका, और इस रूट के ज़रिए आपका जो है वो इलीगल ट्रैफिकिंग यहाँ पर होती है। नॉर्थ बंगाल है या फिर नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, उसके अंदर स्पीसीज़ की रिचनेस तो है भाई, हम मानते हैं, ठीक है, कई सारी स्पीसीज़ वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन साफ साफ देखो कि ऑस्ट्रेलिया की इस स्पीसीज़ का डिस्कवर होना ये दिखाता है कि यहाँ पर इलीगल तरीके से जो है वो वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग जो है वो हो रही है। ओके, तो जस्ट नाम याद रखो दिस जलपाईगुड़ी क्यों फेमस है। ओके, यहाँ पर अब बेसिकली न्यूज़ के अंदर क्यों है, तीन चार साल तक न्यूज़ में रहेगा। ओके, घबराने की ज़रूरत नहीं है, और वेस्ट बंगाल की बात यहाँ पर हो रही है। उसके बाद यहाँ पर एक खूबसूरत आर्टिकल, और इस आर्टिकल के अंदर जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो है उसने बिग ऑयल कंपनीज को कहा है कि दुनिया के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट यानी कि, कि जो आपका कोंगो रेन फॉरेस्ट है, ओके, दुनिया के सबसे मतलब दूसरे नंबर के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट, पहले पर तो अमेजोन आ गए ना, दूसरे पर कोंगो रेन फॉरेस्ट आ जाते हैं। वहाँ पर बिग ऑयल कंपनीज को इन्वाइट किया है कि आओ भाई यहाँ पर ऑयल जो है वो आप उसकी माइनिंग कर सकते हो, ऑयल एक्सट्रैक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर यही हुआ, लगभग सोलह ब्लॉक्स जो हैं वो आपके आ, आ, लीज पर दे दिए माइनिंग के लिए, ऑक्शन के लिए। और इन 16 में से याद रखना, देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकलता है मैप पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इनमें से जो 9 है, 9 ऐसे हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इको सेंसिटिव जोन है, जिसका नाम है कुवेटे सेंट्रला। ओके, तो ये जो है वो बेसिकली कोंगो रिवर का बेसिन इलाका है, सेकंड लार्जेस्ट फॉरेस्टेड एरिया है in the world after Amazon. Okay, देखो इस मैप को पूरा ध्यान से समझो, ये आपका पूरा अफ्रीका यहाँ पर हो गया। इस अफ्रीका का जो ये वाला हिस्सा है, ये पूरा का पूरा दिस अफ्रीका का हिस्सा जो है वो कोंगो रेन फॉरेस्ट को यहाँ पर दिखाता है। ओके, थोड़ा सा इधर उधर हो सकता है, आप जस्ट ऑब्जर्व करने की कोशिश करो। This is a Congo river, basically rain forest. Congo river भी यहाँ पर बैठी है तो हम इसको कोंगो रिवर बेसिन भी यहाँ पर कह देते हैं। दिस डार्क कलर का area in the central is called Cuvette Centrale. Okay, जो कुवेटे सेंट्रले है ये बहुत ही ज़्यादा रिच इकोसिस्टम है, क्योंकि देखो एक तो यहाँ से आपकी कोंगो रिवर होकर के बह रही है, दूसरी बात आपको देखने के लिए मिलेगा कि बहुत सारी जो रिवर का पूरा बेसिन यहाँ पर क्रिएट हो जा रहा है। तीसरी चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगी कि रेन फॉरेस्ट के मिडिल में है, और क्या चाहिए। ओके, यानी कि सबसे ज़्यादा सुरक्षित प्लेस आपको देखने के लिए मिलेगा। ओके, यहाँ पर 9 ब्लॉक्स के लिए ऑयल माइनिंग को अलाउ कर दिया है, that is not good. Okay, तो यही है। अब इसके बारे में लिखा है कि what is this Cuvette Centrale is a located in centre of Congo river basin, और इसका जो साइज़ है लगभग यूके के बराबर है। UNEP के द्वारा ये डाटा रिलीज़ किया गया। इन्होंने बताया कि इस, अ, पर्टिकुलर एरिया के अंदर लगभग 30 गीगा टन के करीब कार्बन जो है वो स्टोर है, और ये इतनी है जितनी कि यूनाइटेड स्टेट्स अगले 15 सालों में रिलीज़ करेगा, उतनी कार्बन ये एब्जॉर्ब किए हुए बैठे हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, अ, जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन के पर्पस है, रेन फॉरेस्ट का बेसिकली जो मकसद है वो यही है। ओके, इन्होंने ये भी बताया UNEP ने कि लगभग 75 मिलियन पीपल हैं, 150 डिस्ट्रिक्ट, अ, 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 तरीके की आपकी एथनिक ग्रुप्स हैं जो कि इन फॉरेस्ट की हेल्थ के ऊपर डिपेंड हैं, और ये जो है वो आपके को-, कोंगो बेसिन पीटलैंड कॉम्प्लेक्स में आते हैं। अब ये रिवर सिस्टम है, रिवर बेसिन है, तो सिंपल सी बात है, एक रिवर बेसिन रामसार की साइट्स, अ, के हिसाब से अगर आप देखो तो it is a wetland, और सिंपल सी बात है इतना बड़ा है तो ये वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भी होगा। मुझे इस बात पर थोड़ा सा कंफर्म नहीं है, ओके, बट, अ, ये क्रॉस चेक करना पड़ेगा, लेकिन इतना बड़ा रीज़न है, होना ही चाहिए। ओके, तो इस चीज़ को देखेंगे अभी। और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि DRC, ठीक है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो और रिपब्लिक ऑफ कोंगो, ये दोनों अलग-अलग कंट्रीज़ हैं। तीसरी कंट्री है इंडोनेशिया। ये तीन कंट्री हैं। इन तीन कंट्री ने मार्च 2018 में एक डिक्लेरेशन साइन की थी जिसका नाम था ब्राज़ाविले डिक्लेरेशन। ओके, ये डिक्लेरेशन का नाम आपको यहाँ पर याद रखना है। ये डिक्लेरेशन बेसिकली जितने भी कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम है, बेसिकली याद रखना कॉम्प्लेक्स जितने भी पीटलैंड इकोसिस्टम है उन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए इन तीन कंट्रीज ने साइन की थी। आपसे पूछ सकता है कि ये जो ब्राज़ाविले डिक्लेरेशन है ये किन तीन कंट्रीज ने साइन की है, मतलब चार नाम देगा उनमें से तीन सही होंगे, आपको छांटने। ये पूछ लेगा कि भाई क्यों इंपॉर्टेंट है, मतलब किस चीज़ के लिए डिक्लेरेशन ये यहाँ पर है। तो जो वेटलैंड इकोसिस्टम है, स्पेशली पीटलैंड, वेटलैंड के भी कई टाइप होते हैं, उनमें से जो पीटलैंड यहाँ पर मौजूद है, जहाँ पर पीट प्रेजेंट रहता है, वहाँ पर ये जो है उन इकोसिस्टम्स को प्रेजेंट करने के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए आपकी ये डिक्लेरेशन साइन की गई थी। पीटलैंड जो है वो वेटलैंड का ही टाइप होते हैं और ऑलमोस्ट सभी कंट्रीज़ में देखने के लिए मिल जाते हैं। पूरी दुनिया का तीन परसेंट जो है वो पीटलैंड एरियाज़ हैं। पीटलैंड भारी मात्रा में सी ओ टू को एब्जॉर्ब करते हैं, याद रखना। पीटलैंड्स का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पर है। और जो पीटलैंड्स हैं इसके अंदर पीट सोइल होती है, मतलब बायोमास जो है वो यहाँ पर इकट्ठा होता रहता है। ओके, पीट जो है वो इकट्ठा होता रहता है। और जो वेटलैंड हैबिटेट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है। आई यू सी एन के हिसाब से अगर हम देखें तो पीटलैंड की ये डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। बेसिकली जो पीटलैंड्स हैं वो आपके टेम्परेट रीजन में पाए जाते हैं, बट ओवरऑल द ग्लोब पूरी दुनिया में भी पाए जाते हैं, बट मैक्सिमम जो है वो आपके टेम्परेट रीजन्स में पाए जाते हैं। इनको कहते हैं permaculture, okay, peatlands. Okay, तो ये चीज़ें आपको इतनी यहाँ पर ध्यान में रखनी है। ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखो भाई, ये सब चीज़ें मैप वगैरह की चीज़ें हैं, ये सब ध्यान में रखनी है। आगे अगर हम बात करें उड़ीसा की खबर है, उड़ीसा के अंदर फॉरेस्ट हैं और फॉरेस्ट में डीप परकोलेशन पिट यहाँ पर खोदे गए हैं, जिनको कहते हैं D P P. Deep percolation pit यहाँ पर जो है वो खोदे गए हैं। आप देख सकते हैं ये फॉरेस्ट है और यहाँ पर आपने ये गड्ढा खोद दिया। ओके, नाम क्या है ये डीप परकोलेशन पिट? इसका मकसद क्या है? मकसद ये है कि जो भी बारिश का पानी हो या इधर उधर का पानी हो, बेसिकली वाटर शेड मैनेजमेंट वगैरह के जरिए जो भी पानी यहाँ पर आ रहा है, मान लो यहाँ से कुछ बह करके यहाँ पर आ रहा है, तो वो बहुत जल्दी नीचे चला जाए ग्राउंड वाटर में। तो ये जो डी पी पीज़ हैं यानी कि डीप परकोलेशन पिट्स हैं, इनका साफ साफ मकसद आपको समझ में आएगा। These are use for rain water management, okay, these are use for ground water recharge, okay, ground water recharge में ये जो है वो आपके यूज़ किए जाते हैं। तो this is very very important. ये परकोलेशन पिट यहाँ पर इस तरीके से है। अब ये जो खबर यहाँ पर है, ये खबर ये कह रही है कि जो पिट आपने खोदे हैं ये लोकल फ्लोरा फोना के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। ठीक है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज होगा, लेकिन जो वन्य जीव है उसके लिए ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। तो percolation pits are shallow structures जो कि रेन वाटर की हेल्प करते हैं परमिएट करने में, वो ताकि ग्राउंड वाटर रिचार्ज में यहाँ पर मदद कर सके। इन्होंने बताया कि ये फ्लोरा फोना को हार्म कर सकते हैं। सिंपल सी बात है, कुछ आपने गड्ढा खोदा है तो आसपास के पेड़ों की जो जड़ें हैं वो यहाँ पर कटी होंगी, रूट्स ऑफ द ट्री जो है वो आपकी कटी होंगी, जिससे कि रूट एक्सपेंशन नहीं हो पाएगा और पौधे को जो पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट यहाँ पर मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाएंगे। This disturb the intake of nutrient and water to the tree और लोकल फ्लोरा को नुकसान पहुँचता है। कुछ जानवर ऐसे हैं गड्ढा नहीं दिखा, उनकी टांग वांग यहाँ पर जो है उसमें चोट आ सकती है। साफ साफ लिखा हुआ है इजीली ट्विस्ट their leg, या फिर बोन्स भी ब्रेक हो सकती हैं, तो ये हम काम नहीं कर सकते। साथ ही साथ कुछ हर्बीवोर्स हैं, उनकी भी यहाँ पर, अ, अ, जो है वो टांग टूटने का खतरा यहाँ पर बन जाता है। भाई गड्ढे में उल्टा सीधा पैर पड़ जाए टांग तो टूट सकती है ना। ओके, तो ये चीज़ें हैं। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि बहुत सारे क्रीपर्स हैं जो कि, अ, पिट, ये जो गड्ढे हैं ये दिखाई नहीं देते झाड़ियों में कभी-कभी, तो यहाँ पर भी फिर वही है, ह्यूमन आया या फिर कोई कैटल आया तो उसकी टांग यहाँ पर टूट सकती है। तो ये तीन खतरे तो एक ही जैसे यहाँ पर दिए गए हैं, टांग टूटने वाले। और यहाँ पर दिया गया है कि जो पिट हैं वो नेचुरल रीजनरेशन को भी अफेक्ट करते हैं। पेड़ से कोई बीज गिरा, बीज गिरने के बाद वहाँ पर जर्मिनेट होता, लेकिन आपने वहाँ गड्ढा खोद दिया, वो वहाँ जर्मिनेट नहीं होगा। ओके, तो बायोडाइवर्सिटी को नुकसान कुछ हद तक देखने के लिए मिल रहा है। तो ये सब पॉइंट ध्यान में रखो कि भाई क्या-क्या चीज़ें कितनी हार्मफुल हैं, कितनी सही हैं। ओके, उसके बाद आगे चलते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है नाइट्रोजन लेवल्स, जितने भी नाइट्रोजन रिच वर्ल्ड हैं वहाँ पर डिक्लाइन हो रही है। कहने का मतलब यह है कि जहाँ पर नाइट्रोजन मात्रा में पाई जाती थी वहाँ पर अब उतनी मात्रा में नाइट्रोजन नहीं पाई जाती है, जिसकी वजह से प्लांट है, एनिमल एनिमल्स हैं, सभी को नुकसान पहुँचेगा। देखो नाइट्रोजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है प्लांट की ग्रोथ के लिए। ओके, नाइट्रोजन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है प्लांट की ग्रोथ के लिए। अगर नाइट्रोजन अवेलेबल नहीं होगी, जो कि एक इसेंशियल न्यूट्रिएंट है, तो प्लांट जो है वो बहुत ही धीरे ग्रो करेगा और साथ ही साथ उसके जो फ्लावर्स हैं, फ्रूट्स हैं, वो भी बहुत छोटे-छोटे से यहाँ पर होंगे। पत्तियाँ जो हैं वो पीली पड़ जाएंगी और जो इंसेक्ट्स हैं, बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, जो उन पत्तियों को खाएंगे जिनमें पहले से ही न्यूट्रिशन की कमी है, तो उन पर भी असर पड़ेगा। तो लोकल फ्लोरा और फोना दोनों पर असर इस तरीके से पड़ेगा। तो नाइट्रोजन का ये इंपॉर्टेंस आपको पता होना चाहिए। अब स्टडी ये कह रही है कि कहीं पर तो नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी कुछ है, कहीं पर कुछ है, जो यानी इम्बैलेंस देखने के लिए यहाँ पर मिल रहा है। सम प्लेस ऐसे हैं जहाँ पर भारी मात्रा में नाइट्रोजन के लेवल्स हैं, सम प्लेस ऐसे हैं जहाँ पर शॉर्टेज देखने के लिए मिल रही है। ये रिपोर्ट प्रकाशित हुई, ये रही। ये रिपोर्ट वगैरह का नाम याद मत रखा करो, ठीक है, कहीं लिखने लिखनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है इन चीज़ों को। लिखा हुआ है कि नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी जो है वो नॉर्थ अमेरिका के जो ग्रासलैंड्स हैं वहाँ पर श्रिंक हो रही है, वहाँ पर नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी यहाँ पर कम हो रही है। इन्होंने बताया कि जो कैटल वहाँ पर ग्रेस करते हैं ग्रासलैंड पर, सिंपल सी बात है, जब वहाँ आपकी न्यूट्रिशन की कमी पहले से ही है ग्रास के अंदर, तो जो कैटल है वहाँ पर भी कमी होगी और उससे पूरा का पूरा जो डेयरी इंडस्ट्री है उससे इम्पैक्ट होगी, क्योंकि कैटल्स को जो है वो न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा, न्यूट्रिशन लेवल डिक्लाइन हो गए, प्रोटीन डिक्लाइन यहाँ पर हो गया। ओके, लिखा हुआ है मैनी फॉरेस्ट ऐसे हैं नॉर्थ अमेरिका यूरोप के अंदर जहाँ पर न्यूट्रिशनल डिक्लाइन देखने के लिए मिल रहा है। किस वजह से? भाई सिंपल बात है, नाइट्रोजन की कम अवेलेबिलिटी की वजह से। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि ट्रॉपिकल और बोरियल फॉरेस्ट जो हैं वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं, वहाँ पर नाइट्रोजन की कमी काफ़ी कम हो चुकी है। इन्होंने ये भी बताया कि नाइट्रोजन का सी ओ टू से भी यहाँ पर लिंक होता है। देखिए किस तरीके से नाइट्रोजन का सी ओ टू से लिंक है, तो जस्ट एक लाइन यहाँ पर याद रखनी है कि अगर नाइट्रोजन की अवेलेबिलिटी कम होगी तो प्लांट्स जो हैं वो सी ओ टू को कम कैप्चर करेंगे। भाई आप खुद ही यहाँ पर देखो, आपको कम खाना मिले तो एक्सरसाइज वगैरह कम कर पाओगे ना, आपकी डेली एक्टिविटीज़ यहाँ पर कम होने लगेंगी। ओके, सिंपल सी बात है, जब न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा नाइट्रोजन की वजह से तो कैप्चर करने की एबिलिटी जो है वो अपने आप ही कम हो जाएगी, जिसकी वजह से ये एक तरीके से आप देखो एम्पलीफिकेशन का कारण करेगा। सी ओ टू की क्वांटिटी कम यहाँ पर होगी तो नाइट्रोजन अवेलेबिलिटी और ज़्यादा यहाँ पर कम होती चली जाएगी, ये एक तरीके से लूप बन जाएगा और ये बिल्कुल भी सही नहीं होगा। प्लांट्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे उगते हैं क्योंकि सी ओ टू के कंसनट्रेशन ज़्यादा हो तो।
जितना ज़्यादा सी ओ टू से एक्सपोज कराओगे प्लांट उतनी ही तेज़ी से उगना शुरू हो जाएगा। अब ये क्या चक्कर है भाई, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में सी ओ टू का यूज़ किया जाता है और ऑक्सीजन जनरेट की जाती है। तो सी ओ टू अगर भारी मात्रा में प्रेजेंट होगी तो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से होगी, जिसकी वजह से जो प्लांट की ग्रोथ है वो भी तेज़ी से होगी। Thus their demand for nitrogen also goes up. अब देखो सी ओ टू के कंसंट्रेशन तो बढ़ ही रहे हैं हम, ओके, प्लांट्स की ग्रोथ भी यहाँ पर बढ़ रही है, इसका मतलब यह है कि नाइट्रोजन की डिमांड भी तेज़ी से बढ़ेगी। ठीक है भाई, पेड़ को और ज़्यादा सी ओ टू चाहिए, फोटोसिंथेसिस करना है तो और ज़्यादा न्यूट्रिशन चाहिए, और ज़्यादा न्यूट्रिशन कहाँ से मिलेगा, नाइट्रोजन से मिलेगा, और नाइट्रोजन पहले से ही यहाँ पर कम हो रहा है। तो ये कुछ समझने की कोशिश करो इस तरीके से चीज़ों को कि भाई ये सब चीज़ें लिंक हैं और ये सब जो है वो आपका इकोसिस्टम साइकिल्स का पार्ट बन जाती हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है great Indian bustard versus great Indian energy quest. तो ग्रीन एनर्जी के लिए अलग-अलग तरीके के प्रोजेक्ट लगाए जा रहे हैं जगह जगह पर, ओके, बट लाइक देखो पावर लाइंस यहाँ पर हैं, ठीक है, फिर ये जो आपको दिखेंगे ये सोलार प्लेट्स यहाँ पर लगाई गई हैं, ओके, यहीं पर आपको दिखेगा। स्पेशली राजस्थान को टारगेट किया गया है। राजस्थान के अंदर जो राजस्थान की स्टेट बर्ड है जिसका नाम है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, उसका नेचुरल हैबिट, हैबिटेट बहुत तेज़ी से लॉस हो रहा है और इसके पीछे का कारण है विंड और सोलर पावर प्लांट्स। इन दोनों की वजह से ये काम यहाँ पर हो रहा है। आप देख सकते हैं कि लगभग तेरह हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का बायोडाइवर्सिटी रिच एरिया है जो कि जैसलमेर सिटी के आसपास में यहाँ पर पड़ता है, उसको काफ़ी भारी खतरा यहाँ पर साफ-साफ नज़र आता है। यहाँ पर एक रीजन का नाम दिया गया है जिसका नाम है डेगरई ओरान रीजन। इस रीजन का नाम यहाँ पर याद रखना, पर्टिकुलरली जो फोकस है वो इस रीजन पर किया गया है। अच्छा, अब ये दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि ये जो तार यहाँ पर जा रहे हैं ना, ये एक कनेक्शन से दूसरे कनेक्शन को जोड़ रहे हैं, इन तार में जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हैं वो फंस जाती हैं और फिर मर जाती हैं। ओके, तो ये इनमें इलेक्ट्रिसिटी भी फ्लो होती है जिसकी वजह से इलेक्ट्रोक्यूजन की कंडीशन बन जाती है, यानी कि हाई टेंशन वायर्स नज़र आने लगती हैं। ओके, तो जो प्रोजेक्ट हैं वो स्पेशली इस रीजन में बनाए जा रहे हैं। ओके, विंड अच्छी चलती है, इसकी वजह से विंड एनर्जी काफ़ी जनरेट कर सकते हैं। थार डेजर्ट है, ओके, पूरा का पूरा, तो वहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि सूरज की जो किरणें हैं, आ, आ, मतलब इम्पैक्ट जो है वो हीट का वो भी ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से सोलर एनर्जी भी अच्छी जनरेट हो सकती है। लेकिन इन, जो आपके ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उनको काफ़ी भारी मात्रा में नुकसान है। आपको इस, आ, स्लाइड से यही सब पॉइंट्स यहाँ पर देखने थे। आप देख सकते हो हाई टेंशन इलेक्ट्रिक वायर एक चुनौती है, सोलार प-, जो आपके पार्क यहाँ पर बनाए जा रहे हैं उन वो एक चुनौती है, विंड फार्म्स भी एक चुनौती है, और स-, ये सब जो हैं वो बेसिकली दिखाते हैं कि जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उसका हैबिटेट डिग्रेड हो रहा है। तो ये याद रखो, इस पर्टिकुलर, अ, अ, इलाके का नाम याद रखना, ओके, ये भूलना नहीं। उसके बाद ये सब जो चीज़ हैं बेसिकली ये वाली जो न्यूज़ है ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी और ये मैंने आपको इस वीडियो के अंदर में कवर कराने की कोशिश की है, तो आप यहाँ से देख सकते हो एक बारी। और, और भी बहुत खूबसूरत खूबसूरत न्यूज़ है। देखो जो मैं इसमें कवर कर देता हूँ वो इस वाली वीडियो में नहीं करता, ठीक है। जो आपकी इस मैगजीन में कवर हो जाती हैं चीज़ें, वो चीज़ें आपकी इसके अंदर कवर नहीं होती, मतलब ये जो UPSC स्पेशल सीरीज़ है इसके अंदर ये चीज़ें कवर नहीं होती, ओके। तो दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं, वरना टाइम वेस्ट होगा, ऑलराइट। तो ये भी आपके लिए देखना बनता है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक्सपर्ट्स कह रहे हैं भाई जो आप मतलब डब्ल्यू एच ओ का कैलकुलेशन मॉडल है कि कितनी डेथ हुई है कोविड नाइन्टीन से, उनका अपना कैलकुलेशन मॉडल है, इंडिया का अपना कैलकुलेशन मॉडल है। इंडिया ने कहा भाई इतनी डेथ हुई है, ठीक है, लेट्स से हंड्रेड डेथ हुई है, तो डब्ल्यू एच ओ अपने मॉडल को प्रिडिक्ट करके अपने कैलकुलेशन वगैरह करके बता रहा है कि दो सौ डेथ हुई है। ओके, तो ये लगभग दुगनी तिगनी इस तरीके से डेथ्स यहाँ पर काउंट कर रहे हैं। तो एक्सपर्ट्स ने और मिनिस्ट्रीज़ ने, union ministry of health basically उन्होंने ये कहा कि जो डाटा यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, जो मॉडल यूज़ किया जा रहा है वो इनएक्यूरेट है। इंडिया में इतनी डेथ हुई नहीं जितनी आप बता रहे हो, इंडिया में तो इतनी डेथ हुई है यानी हंड्रेड डेथ हुई है। ओके, तो वैलिडिटी और एक्यूरेसी पर सवाल उठ रहे हैं डब्ल्यू एच ओ की इस कैलकुलेशन मॉडल पर, और इन्होंने ये कहा कि ये मॉडल जो है वो इनएक्यूरेट है, इतनी डेथ नहीं होती, आप एक्सेस डेथ बता रहे हो। मिनिस्ट्री ने कहा कि one size fit all approach और मॉडल जो हैं वो ट्यूनीशिया जैसी कंट्रीज़ पर लागू होते हैं, लेकिन इंडिया जैसी कंट्रीज़ पर लागू नहीं होते, जहाँ की पॉपुलेशन 1.3 बिलियन है। तो छोटी कंट्रीज़ के लिए डब्ल्यू एच ओ के मॉडल ये लागू होंगे, हमारे जैसी बड़ी कंट्रीज़ पर ये लागू नहीं होते। ये बात इन्होंने कही। इन्होंने कहा हमने तो इतना कह दिया, उसके अलावा चाइना है, ईरान है, बांग्लादेश, सीरिया, इथोपिया, इजिप्ट, ये भी कह रहे हैं भाई डब्ल्यू एच ओ क्या कर रहे हो यार, इतनी कहाँ हुई हैं, इतनी मौतें नहीं हुई हैं, ठीक है। तो ये भी सब सिमिलर कंसर्न जो है वो उठा रहे हैं। तो डब्ल्यू एच ओ पर सवाल उठ रहे हैं, UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है, डब्ल्यू एच ओ का जो क्रेडिबिलिटी है वो डिग्रेड हुई है, तो ये और ज़्यादा डिग्रेड देखने के लिए मिल रही है। ओके, इसके बाद ये क्वेश्चन आ जाता है और आ, मतलब अगला न्यूज़ है और यहाँ पर मगर क्रोकोडाइल के बारे में है। यहाँ पर बताया गया है कि राजस्थान के अंदर जो पाली नाम की जगह है वहाँ पर लगभग साढ़े तीन सौ मगर क्रोकोडाइल्स मौजूद हैं, लेकिन पानी मौजूद नहीं है। पानी मतलब वाटर, वाटर जो है वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। तो उसके लिए Water trains चलाई गई हैं, मतलब पानी को ट्रेन में भरा जाएगा और वहाँ पर पहुँचाई जाएंगी। ओके, तो वहाँ पर पानी इस तरीके से पहुँचाया जाएगा ताकि ये मगर क्रोकोडाइल जो है वो सेफ रह सकें। तो ये कंसेप्ट है पाली डिस्ट्रिक्ट में जो वाटर को डिलीवर किया जाएगा ट्रेन्स वगैरह के ज़रिए, और क्योंकि मार्च वगैरह के अंदर ये सब काम हुए और हीट बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से पानी सूख गया। पानी सूख गया, चलो ठीक है, कोई अल्टरनेटिव रखा होगा, तो हाँ अल्टरनेटिव था जवाई डैम बनाया गया था जवाई रिवर पर, उसके पीछे पानी इकट्ठा था। जवाई रिवर ट्रिब्यूटरी है लूनी रिवर की, वहाँ पर पानी इकट्ठा था, उस पानी को रिलीज़ किया गया जिससे हमारा अप्रैल मिड तक का काम यहाँ पर हो गया और ये अल्टरनेटिव भी हमारे पास ख़त्म हो गया। तो अब थर्ड जो वे है वो यहाँ पर निकल करके आया जिसका नाम है Water ट्रेन, और इसके ज़रिए काम किया जा रहा है। जो क्रोकोडाइल्स हैं जवाई वगैरह इलाके में पाए जाते हैं, ये रिवर सिस्टम सब एक जगह पर ये चीज़ें, ये सब मार्श क्रोकोडाइल हैं, मगर क्रोकोडाइल हैं, और ये जो है वो फ्रेश वाटर स्पीसीज़ हैं। ओके, यहाँ पर मिलेगा कि ये पूरे साउथ एशिया में भी पाई जाती हैं कंट्रीज़, आप देख सकते हैं साउथ ईस्टर्न ईरान में भी पाई जाती हैं, लगभग छः से तेरह फीट तक लंबे हो सकते हैं, सत्तर से अस्सी साल तक रह सकते हैं। स्पीसीज़ जो है इसकी फॉर्मल जो रेंज है वहाँ से बहुत ज़्यादा कम देखने के लिए मिले हैं, और स्पीसीज़ जो है वो अब सिर्फ प्रोटेक्टेड एरियाज़ में देखने के लिए मिल रही है। मतलब हैबिटेट डिग्रेडेशन यहाँ पर हुआ है मेनली इंडिया और श्रीलंका के अंदर। ये जो है मगर क्रोकोडाइल इंडिया के पंद्रह स्टेट्स में पाए जाते हैं। सबसे बड़ी जो पॉपुलेशन है वो मिडिल गंगा रीजन में, स्पेशली बिहार झारखंड में पाई जाती है।
फिर चंबल बेसिन में भी ये पाए जाते हैं। ओके, थ्रेट वही है, हैबिटेट लॉस है इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ के कारण इनको, अ, बेसिकली भगा दिया जाता है वहाँ से, और जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं सेटअप हो रही हैं तो वो हट जाती हैं। साथ ही साथ कुछ हैं कि फिशिंग नेट में ट्रैप हो जाते हैं तो वो भी दिक्कत ही है, पोइचिंग भी होती है इनके एग्स की। साथ ही साथ इलीगल ट्रेड है, मीट है और स्किन का इनका यूज़ किया जाता है लेदर इंडस्ट्री के अंदर। तो ये सब कुछ चुनौतियाँ हैं भाई मगर क्रोकोडाइल के साथ, इन चीज़ों पर कोई फोकस नहीं कर रहा, ठीक है। बस इसी तरीके की चीज़ें यहाँ पर आपकी पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ते रहो और बस ऐसे ही सोचते रहो कि कुछ होगा, अब कुछ होगा। ओके, तो ये सब काम यहाँ पर हो रहा है। देखो Water trains भी चलाई हैं, बट ठीक है, काम भी हो रहा है। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पर आपकी वर्क करती हैं।
तो चलते हैं अब अगली न्यूज़ की तरफ, और यहाँ पर आपको एक टेक्निक के बारे में पता चलेगा जिसको कहते हैं सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की प्रैक्टिसेस। और उस प्रैक्टिस के अंदर जो टेक्निक का नाम है या मेथड का नाम है वो है आपका DSR, यानी direct seeding of rice method. इसके अंदर हम बेसिकली करते क्या हैं, देखो हुआ यह है कि पंजाब के जो बेसिकली फार्मर्स हैं उन्होंने, अ, अ, ये आपका कहा है कि DSR जो तकनीक है उसको, अ, अ, पंजाब के अंदर लागू करेंगे। और ये एक बहुत ही अच्छी टेक्निक है, मतलब एंशिएंट टेक्निक है, और इससे जो है आप राइस को ग्रो करते हो, लेकिन उसी के साथ साथ ग्राउंड वाटर को भी आप प्रिजर्व करते हो। तो वाटर का जो कंजम्पशन है, अगर आप इस टेक्निक का यूज़ करते हो राइस के कल्टीवेशन के लिए, तो 35% तक ग्राउंड वाटर को आप बचा सकते हो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और इसके अंदर होता क्या है कि राइस की प्लांटेशन बेसिकली इसके अंदर ट्रांसप्लांटिंग नहीं की जाती, मतलब राइस को पहले नर्सरी में उगाया जाता था और फिर उसके बाद जाकर के फील्ड में उन सैपलिंग्स को अलग से बोया जाता था। ये ट्रांसप्लांटिंग यहाँ पर की जाती थी, लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा ग्राउंड वाटर भी यहाँ पर खर्च होता है और बहुत ही एक तरीके से टीडियस वर्क भी है। पहले यहाँ पर उगाओगे फिर उसके बाद यहाँ पर उगाओगे। तो उसके अलावा हम यहाँ पर इस टेक्निक को यूज़ नहीं करेंगे, हम यूज़ करेंगे direct seeding of rice technique को। ओके, तो इसके अंदर पंजाब की सरकार ने फैसला लिया है कि पंजाब का 1.2 मिलियन हेक्टेयर का एरिया, उस एरिया में हम जो भी राइस बोएँगे वो डायरेक्ट सीडिंग राइस मेथड से यहाँ पर होगा। और ये चीज़ इन्होंने बताई कि इससे हम वाटर को कंजर्व करेंगे। इस टेक्निक को ब्रॉडकास्टिंग सीड टेक्निक भी कहते हैं। और इसके अंदर हम जो है वो सीड को, मतलब जो आपका राइस का सीड है उसको डायरेक्टली ड्रिल करते हैं फील्ड में, ना कि कहीं और नर्सरी वगैरह में सीडलिंग को बो करके उसको फिर वाटर लॉक्ड फील्ड में ट्रांसप्लांट करते हैं। This transplanting is not good. What is good? ये डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस, यानी डायरेक्टली ड्रिल करो फील्ड के अंदर ही। ओके, 35% वाटर को आप यहाँ पर बचा सकते हो। काफ़ी फ़ायदे हैं इस चीज़ के। वाटर कंजम्पशन यहाँ पर आप देखो बचा, यील्ड पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जितना आप ट्रांसप्लांटिंग से उगाते सेम ही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। बाकायदा अगर आपने जो वाटर मैनेजमेंट है वो किया है, साथ ही साथ आपने जो वीड मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं वो भी सही से अपनाई हैं तो ठीक है, अदरवाइज थोड़ा सा यहाँ पर आपको अंतर देखने के लिए मिलेगा। अगर आपको बिल्कुल बराबर की यील्ड चाहिए तो आपको दो प्रिंसिपल्स अपनाने पड़ेंगे इस टेक्निक के। एक तो आपको टिलेज नहीं करना, ठीक है, तो ज़मीन को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना, सोइल कवर मेंटेन रहना चाहिए वगैरह वगैरह चीज़ें।
उसके अलावा वीड मैनेजमेंट जो है वो इफेक्टिव होना चाहिए। देखो वीड बढ़ जाती है, इस चीज़ को याद रखना कि वीड जो है वो अगर आप DSR मेथड से यहाँ पर राइस उगाते हो तो वीड जो है वो यहाँ पर आपकी फील्ड के अंदर बढ़ जाएगी और उसको अगर आपने सही से मैनेज नहीं किया तो आपकी यील्ड में थोड़ी सी कमी आ सकती है। आप देख सकते हो ट्रांसप्लांटेड करोगे तो आपकी फसल इतनी होगी, DSR करोगे मतलब ये वाले मेथड अपनाओगे और टिलिंग करोगे, ओके, तो आपकी फसल इतनी कम हो जाएगी। लेकिन अगर आप DSR करते हो और टिलेज भी नहीं करते हो तो आपकी फसल लगभग बराबर सी ही रहेगी, नाम मात्र का फ़र्क यहाँ पर आएगा। और अगर आप सस्टेनेबल तरीके से वीड मैनेजमेंट कर लेते हो तो इतना भी फ़र्क नहीं आएगा, ठीक है, याद रखना। इसके अलावा जो आपका डायरेक्ट सीडेड मेथड है इसके द्वारा आप जो मीथेन के इमिशन है उसको भी कम कर सकते हो। देख सकते हो आप यहाँ पर मीथेन के इमिशन कितने कम हो जाएंगे, ओके। नाइट्रस ऑक्साइड के एमिशन में थोड़ी सी बढ़ोतरी देखने के लिए मिल सकती है, ओके, तो बढ़ोतरी या फिर बराबर रहेगा, नाइट्रस ऑक्साइड के कंसंट्रेशन पर फर्क नहीं पड़ेगा। कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन थोड़े से यहाँ पर कम होंगे, ओवरऑल जो है वो कम ही देखने के लिए मिलेंगे क्लाइमेट चेंज के लिए, इसीलिए इसको कहते हैं क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर, और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद आगे देखें तो आगे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा साउथ अफ्रीका के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर जो आपके वहाँ के प्रेसिडेंट थे, ओके, अफ्रीका के प्रेसिडेंट जिनका नाम है सिरिल रामाफोसा, उन, उनके ऊपर एलिगेशंस लगे हैं कि आपने क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए कुछ नहीं किया, ठीक है। देखिए कितने, जो आपने देखो केसेस किस चीज़ का लगा है, group of climate change organisations ने जो आपके साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट हैं सिरिल रामाफोसा के अगेंस्ट कंप्लेन फाइल की है और कैबिनेट मिनिस्टर्स के अगेंस्ट भी यहाँ पर कंप्लेन फाइल की है कि आपने जो है वो क्लाइमेट क्राइसिस से लड़ने के लिए कुछ नहीं किया, negligence in failing to take practices action to address climate crisis, okay. इन्होंने कहा कि आपने जितने भी वेदर सिस्टम लगाए वो सब स्लो हैं, वो सब अच्छे से वर्क नहीं करते, और आपने जो है वो इस एरिया के अंदर जो, अ, अ, रेन है वहाँ पर आपके इस वेदर, अ, पैटर्न के कारण, अ, आई और वहाँ पर भारी मात्रा में फ्लैश फ्लड्स देखने के लिए मिले। अगर आप ये फास्ट मूविंग वेदर सिस्टम्स लगाते तब यहाँ पर आपका ये फ्लैश फ्लड्स रुक सकते थे, डेथ्स बच सकती थी, मड स्लाइड्स ना आते, लैंडस्लाइड ना आते, लेकिन आपने ये नहीं किया, इसलिए साफ साफ आपके ऊपर केस बनता है नेग्लिजेंस का, ओके। तो ये चीज़ें यहाँ पर निकल कर के आई, इसकी वजह से 443 लोगों की मौत भी हुई और तिरसठ जो हैं वो उनका तो अभी पता भी नहीं, ओके। तो ये चीज़ें सामने निकल करके आई। सर्चिंग वगैरह चल रही है, इतना डिटेल में नहीं जाना। आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि this is something called climate justice charter movement, okay. Climate justice charter movement जो है वो अफ्रीका का एक तरीके से कह सकते हो कि यूनियन है, और यहाँ पर जो है वो क्लाइमेट जस्टिस के बारे में कुछ रूल्स लिखे हुए हैं कि आप लोगों के लिए सिक्योरिटी और, अ, अ, यहाँ पर जो क्लाइमेट, अ, क्राइसिस से लड़ने के लिए कुछ ना कुछ प्रोवाइड यहाँ पर करोगे। Wants the government to be found guilty, इस चार्टर के अंदर गवर्नमेंट को गिल्टी फाउंड किया गया ऑफ कल्पेबल होमिसाइड, इनको कल्पेबल होमिसाइड का यहाँ पर केस इनके ऊपर लगा है नेग्लिजेंस की वजह से, क्योंकि आप जो है वो इमिशंस को रोक नहीं पाए और साथ ही साथ जो, जो इनइक्वालिटी पॉवर्टी इंक्रीज हो रही है वो भी आप नहीं रोक पाए, ओके।
तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर समझ कर में आएंगी। तो आप देख सकते हो Climate Justice Charter movement जो है वो एक कोएलिशन है सेवरल climate change activists का, और साथ ही साथ लॉबी ग्रुप है अक्रॉस द कंट्री। ओके, तो ये एक तरीके से ग्रुप यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। और ये आर्ग्यू कर रहा है कि साउथ अफ्रीका की सरकार जो है वो डायरेक्टली रेस्पॉन्सिबल है जितनी भी डेथ इस एरिया के अंदर हुई। ओके, क्वाजुलू नटाल जो प्रोविंस है वहाँ पर ये सब डेथ देखने के लिए मिली। तो ये कुछ ग्रुप वगैरह हैं ऐसा सब, ठीक है, मतलब इतना तो याद रखो कि ऐसा कोई ग्रुप है। ओके, और ये अब जो climate चेंज है और climate के कारण जितनी भी डेथ होती हैं उनको सभी को अब, अ, दर्जा देना शुरू हो जाएगा, अ, आपका इस तरीके से। ओके, तो ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखोगे। उसके बाद जो आपके डेविड एटनबोरो हैं उनको यहाँ पर, अ, जो यूएन का मोस्ट डिस्टिंग्विश्ड एनवायरनमेंट अवार्ड यहाँ पर दिया गया है, जिसका नाम है champions of the earth lifetime achievement award category के अंदर इनको यह अवार्ड दिया गया। कौन देता है? UNEP। किसको मिला इस बार? तो इस बार इनको मिला। ओके, ये बेसिकली, अ, आपके जो अलग-अलग तरीके की, अ, अ, डॉक्यूमेंट्रीज बनती हैं उनके अंदर साउंड जो है वो भी यहाँ पर देते हैं। इसके अलावा, अ, अगर आप देखोगे कि <clears throat> इनके बारे में तो काफ़ी मतलब वर्क किए हुए हैं इन्होंने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए, और रिसर्च वगैरह है, डॉक्यूमेंटेशन है, और प्रोटेक्शन के लिए, रिस्टोरेशन के लिए काफ़ी वर्क किया है। 2022 जो है वो, अ, जो यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस यहाँ पर हुई थी ह्यूमन एनवायरनमेंट पर स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर, उसके 50 साल यहाँ पर जो है वो पूरे हो गए हैं। और ये आपको देखने के लिए मिलेगा, पहली मीटिंग जो हुई थी वो यहीं पर ही हुई थी, मतलब 1972 में हुई थी। इससे पहले इन सभी लोगों को भी प्राइजेस जो हैं वो दिए गए हैं, और रेसिपिएंट जो हैं वो UNEP के द्वारा सेलेक्ट किए जाते हैं। Champions of the earth award 2005 में यहाँ पर एस्टेब्लिश किया गया था, और एक एनुअल अवार्ड प्रोग्राम है, जो भी, अ, एनवायरमेंटलिस्ट लीडर हैं, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करते हैं पब्लिक प्राइवेट सेक्टर के अंदर, सिविल सोसाइटीज़ के अंदर, उनको ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है, तो याद रखिएगा। उसके बाद ये एक्ट न्यूज़ के अंदर आया, वो जुबा केसरी वाला केस जो हुआ यहाँ पर, उसके बाद क्या इस एक्ट का नाम है cigarettes and other tobacco products act, जिसको कहते हैं कोटपा एक्ट 2003 का एक्ट यहाँ पर है। तो ये रेगुलेट करता है तंबाकू प्रोडक्ट्स को, सिगरेट्स वगैरह को। इसके अंदर यहाँ पर ये आर्टिकल के प्रोविज़न है, तो ये सब न्यूज़ के अंदर आया, तो इसीलिए आपको ये चीज़ें दी गई हैं। एक्ट के सर्टेन प्रोविज़न है कि पब्लिक प्लेस में जो तंबाकू या स्मोकिंग है वो आप नहीं कर सकते, वो प्रोहिबिटेड है। एडवर्टाइजमेंट भी प्रोहिबिटेड है। ओके, प्रोडक्ट जो है वो 18 साल से कम के लिए नहीं बेचे जा सकते, और ये जो है वो आपके, अ, पिक्टोरियल जो वार्निंग है वो आपको देनी पड़ेगी कि इसके अंदर निकोटीन है, टार है, या इनसे कैंसर होता है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये सब आपको देना पड़ेगा। ऐसे ही ये सारे भी प्रोविज़न हैं, तो इनको आप एक बार जो है वो अपनी निगाह में निकालो। देखो मैंने हिंदी भाषा में यहाँ पर लिख दिए हैं, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। पीडीएफ डाउनलोड करो या स्लाइड को एक मिनट पॉज करो और इसको ऐसे ही पढ़ दो, इसमें कुछ भी समझाने वाला है ही नहीं। ओके, बिच्छू की चेतावनियाँ, ठीक है, इस तरीके की चेतावनी के साथ आता है ना सिगरेट वाला पैकेट, तो उस तरीके की बात यहाँ पर है। तो इसको एक बार पढ़ो, ये रूल्स के हिसाब से कुछ पूछा जा सकता है, और इस एक्ट में अमेंडमेंट करने की बात यहाँ पर की जा रही है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है W H O, W H O ने स्ट्रॉन्गली ये कहा कि कोविड नाइन्टीन जो पिल है जिसका नाम है पैक्सलोविड, उसको आप यूज़ कर सकते हो अगर हाई रिस्क पॉपुलेशन वाला कोई एरिया है जहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो उस इलाके में आप पैक्सलोविड जो पिल है उसको यूज़ कर सकते हो। तो फाइज़र इनकी है ये आपकी पिल, पैक्सलोविड इसका नाम है, और ये जो है वो बेसिकली एक तरीके से कॉम्बिनेशन है दो तरीके के ड्रग्स का, जिसमें एक तो आपका नाम है निर्मेट्रेविल और दूसरे का नाम है आपका रिटोनेविल। ओके, तो ये आपकी यहाँ पर यूज़ की जा सकती है। यूनाइटेड नेशंस हेल्थ एजेंसी ने भी यहाँ पर आपका इसको रिकमेंड किया है कि आप इसको हाई रिस्क पेशेंट ग्रुप के लिए यूज़ कर सकते हैं। पैक्सलोविड जो है वो आपके हॉस्पिटलाइजेशन के केसेस को कम कर सकती है और मतलब होम पर घर बैठे ही आप ठीक हो सकते हो, इस तरीके की बातें। और फ्यूअर पोटेंशियल है, और मतलब has fewer potential harms than the antiviral drug molnupiravir. तो इन सबसे इसका जो हार्म करने का पोटेंशियल है वो भी कम है, मतलब शरीर में नुकसान नहीं करेगी ज़्यादा, ये सब बातें निकल के आई। कम से कम यार इतना तो नाम याद रखो कि ऐसी भी कोई चीज़ यहाँ पर चल रही है, ठीक है, ये सब क्या है, ये क्या है, ओके, ये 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 क्या है, ओके, तो इन सब के नाम थोड़े से आप यहाँ पर ध्यान में रखो, इसको रिकमेंड यहाँ पर किया गया है। उसके बाद ए ई एस यानी एक्यूट एनसेफेलाइटिस सिंड्रोम के केसेस बिहार के अंदर बढ़ने लगे हैं। ऐसे केसेस हर साल इंडिया के अंदर निकलते हैं। दो अलग-अलग तरीके की बीमारियां हैं, एक है आपका जैपनीज़ एनसेफेलाइटिस और दूसरा है आपका acute encephalitis syndrome. A E S और जे ई दोनों के सिम्टम्स लगभग सेम से ही हैं, तो आपको इसके बारे में दो चार पॉइंट पता होने चाहिए। जैसे आपकी जो और बीमारियाँ हैं, लाइक आप देख सकते हो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है, ठीक है, एंटीबैक्टीरियल रेजिस्टेंस है, ये तो बड़े स्तर पर चेतावनियां हैं ही। उसके अलावा जैपनीज़ एनसेफेलाइटिस और एक्यूट एनसेफेलाइटिस सिंड्रोम भी अपने आप में एक बीमारी के रूप में यहाँ पर है। ओके, बुखार इसको बेसिकली कहते हैं और इस ये एक डिजीज़ है, इसके इसमें आपको हाई फीवर यहाँ पर आता है और साथ ही साथ जो आप अपनी कॉन्शियसनेस है उसको भी यहाँ पर खोते रहते हैं और बेसिकली जो है वो पंद्रह साल से कम के जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर टारगेट करता है। डिजीज़ का आउटब्रेक देख सकते हैं यहाँ पर देखने के लिए मिला और basically virus, bacteria, fungus, parasite, chemicals, toxin इसके एजेंट हो सकते हैं जो कि इसको यहाँ पर फैलाते हैं। तो ये चीज़ें जो है वो ध्यान में रखो, ये मोस्ट कॉमन कॉज हैं और इसी की वजह से ज़्यादातर बीमारियाँ यहाँ पर देखने के लिए मिलती हैं। तो नोसिया है, वॉमिटिंग है, ये कुछ केसेस इसके यहाँ पर हैं। कॉमन आप देख सकते हो इसके कॉजेज़ पूछ सकता है, निम्नलिखित में से कौन से कॉजेज़ हैं। तो <clears throat> जो आपका हर्पीज़ सिम्प्लेक्स वायरस है वो भी इसका एक कॉज हो सकता है। इसके अलावा ई वी वी भी इसका एक कॉज हो सकता है, जिस, जो, जो कि आपका फुल फॉर्म बन जाती है एप्स्टीन बार वायरस की। साथ ही साथ वायरस जो है वो इलनेस को यहाँ पर पैदा करते हैं, मीजल्स या मम्प्स की बीमारियाँ देखने के लिए मिलती हैं। इसके अलावा जो आरवो वायरस हैं, लाइक जैपनीज एनसेफेलाइटिस वायरस है, टिक बॉर्न एनसेफेलाइटिस वायरस है या फिर वेस्ट नाइल एनसेफेलाइटिस वायरस है, उसके कारण भी ये आपको देखने के लिए मिल जाती है कि एक्यूट एनसेफेलाइटिस सिंड्रोम फैल रहा है। ओके, तो ये सब पॉइंट आप कम से कम यहाँ पर ध्यान रखो। उसके बाद गिर के जो लॉयंस हैं, ओके, आपको पता है कहीं और नहीं पाए जाते एशियाटिक लॉयंस, और भारी मात्रा में पॉपुलेशन यहाँ पर मौजूद है। ओके, लगभग 674 लायन है आपके गिर नेशनल पार्क गुजरात के अंदर। यहाँ पर एक डिजीज़ जो है वो फैलने के चांसेस हैं जिसका नाम है कैनाइन डिस्टेम्पर। ओके, और ये डिजीज़ के अगेंस्ट जो है वो वैक्सीन बनाई जा रही है जिसका नाम है canine distemper virus vaccine, C D V vaccine. और ये वैक्सीन जो है वो प्रिपेयर की जा रही है एशियाटिक लायन को बचाने के लिए, उसकी पॉपुलेशन को गिर नेशनल पार्क में, ताकि 2018 जैसा डिजास्टर ना हो जहां पर 27 लायंस की मौत हो गई इस डिजीज़ से। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। गिर जो नेशनल पार्क है लगभग 1412 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इनके लिए इनफ स्पेस नहीं है लायंस के लिए कि अगर कोई बीमारी आती है तो ये इधर से छोड़ करके कहीं और चले जाएं, माइग्रेट कर जाएं एक डिजास्टर के केस में, ओके, या एपिडेमिक हिट हो तो इधर उधर चले जाएं। नहीं, इनके पास कोई रीज़न नहीं है इधर उधर जाने का, इनको वहीं पर ही रहना है। आप इनका रिलोकेशन नहीं कर सकते क्योंकि ये सूटेबल हैबिटेट है। रिलोकेशन किया तो और ज़्यादा डेथ देखने के लिए मिलेंगी क्योंकि सूटेबल हैबिटेट नहीं मिलेगा। तो इस वजह से जो भी बीमारियाँ हैं उनको ऑन साइट यहाँ पर आपको टारगेट करना है, तो उसी के लिए यहाँ पर ये आपका बनाया जा रहा है वैक्सीन। कैनाइन डिस्टेम्पर जो है वो कोज होता है बाई पैरामिक्सोवायरस वायरस। ओके, तो इसके बारे में थोड़ा सा याद रखना कि ये ऐसा कोई वायरस यहाँ पर है जो कि कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस को प्रमोट करता है। और ये जो है वो body fluid like infected urine है और क्या ब्लड है, सलाइवा है, इसके द्वारा यहाँ पर फैलता है। वायरस रेस्पिरेटरी सिस्टम को, गैस्ट्रोटेस्टिनल को और साथ ही साथ नर्वस सिस्टम को भी यहाँ पर आपका अफेक्ट करता है। और ये ट्रांसमिट हो सकता है लायंस में, टाइगर्स में, लेपर्ड्स में और अलग जो वाइल्ड बिग कैट्स यहाँ पर हैं उनमें भी यहाँ पर हो सकता है। इसके अलावा सील वगैरह में भी यहाँ पर फैल सकता है। वायरस जो है वो आपका वाइल्ड फॉक्स में भी देखने के लिए मिला है, वुल्फ्स हैं और ये आपके रकून वगैरह हैं, इनमें भी ये चीज़ें देखने के लिए मिली हैं। इट्स सिम्टम्स के अंदर डलनेस आ जाता है, ओके, कफ है, डायरिया है, सीजर्स है, लैक्रीमेशन है, ये सब चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। सजेशंस ये है कि भाई वैक्सीनेट जो है वो आप देखो, जो आपके फेरल डॉग्स यहाँ पर हैं, अगर कोई शिकार यहाँ पर किया गया तो फेरल डॉग्स उस पर आते हैं, उसको थोड़ा सा खाते हैं और फिर बाकी छोड़ जाते हैं, फिर लायंस आते हैं और उसको खा जाते हैं। ओके, तो फेरल डॉग्स जो हैं वो एक बहुत ही बेसिकली एक पोटेंशियल कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस को स्प्रेड करते हैं। तो ये जो फेरल वायरस हैं ये आपका प्रे के ऊपर इस वायरस को यहाँ पर छोड़ देते हैं।
तो कहा यह जा रहा है कि ये जो आपके फेरल डॉग्स हैं जो कि इस वायरस को यहाँ पर उसके वाहक हैं, तो वैक्सीन उनको यहाँ पर प्रोवाइड की जाए डॉग्स को, और यहाँ पर जो वैक्सीन है वो आपको लायंस को ना प्रोवाइड की जाए। लिख सक लिखा हुआ है इंस्टीड ऑफ लायंस। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन निकलने के चांसेस हैं वो यही हैं कि ये कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस बेसिकली है क्या, किस तरीके से फैलता है वगैरह वगैरह चीज़ें, इतना तो समझ चुके होंगे अब तक। और इसका जो आउटब्रेक है वो देखने के लिए मिला था जब 1000 लायंस की डेथ हो गई थी सेरेंगेटी नेशनल पार्क तंजानिया के अंदर 1994 में। तो ये सब पॉइंट यहाँ पर याद रखने की कोशिश की जानी चाहिए।
उसके बाद आगे चलें तो यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड नेशंस के अंदर UN office for disaster risk reduction यानी UNDRR, और इनकी रिपोर्ट जिसका नाम है ग्लोबल असेसमेंट रिपोर्ट, ये यहाँ पर रिलीज़ की गई और इस रिपोर्ट के अंदर से कुछ पॉइंट्स यहाँ पर निकल कर के आते हैं जिनको हमें देखना ज़रूरी है। सबसे पहला पॉइंट जो इन्होंने यहाँ पर कहा, इन्होंने कहा कि वर्ल्ड के अंदर 560 डिज़ास्टर्स हर साल आएंगे 2030 तक। ओके, तो यहाँ पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। 560 डिज़ास्टर देखने के लिए मिलेंगे। साफ साफ रिपोर्ट ने कहा कि पिछले 20 सालों में हम लगभग 350 से लेकर के 500 medium to large scale disaster हर साल झेलते हुए आ रहे हैं, लेकिन इनकी जो फ्रीक्वेंसी है वो यहाँ पर बढ़ेगी। लगभग फ्रीक्वेंसी जो है वो 560 पर ईयर यहाँ पर हो जाएगी। इसके पीछे कुछ रीजंस बताए कि क्यों यहाँ पर बढ़ेगी। रीजंस ये हैं कि एक तो डिज़ास्टर फ्रीक्वेंसी यहाँ पर इंक्रीज़ होगी, इसका कारण बताया गया climate चेंज को, और साथ ही साथ दूसरा कारण जो बताया गया वो है आपका इनएडिक्वेट रिस्क मैनेजमेंट। मतलब कंट्री के अंदर रिस्क मैनेजमेंट नहीं है, किस तरीके से आप डिजास्टर को हैंडल करोगे अगर आ गया तो। ओके, तो this is called inadequate risk management. Poor governance देखने के लिए मिल रहा है, रिस्क मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो आपके बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, और जो ये ऐसे सिस्टम है कि ग्लोबल रिस्क अगर आ गया तो आप उससे लड़ नहीं पाओगे। और इसके अलावा ये जो है आपके सिस्टम वगैरह और पुअर गवर्नेंस है, सोशियो इकोनॉमिक गेन्स को भी खतरे में यहाँ पर डाल देते हैं, सोशियो इकोनॉमिक फ़ायदा भी कुछ नहीं होने वाला। इन्होंने ये भी बताया कि लगभग 37.6 मिलियन पीपल जो हैं वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में यहाँ पर आपके सरक जाएंगे 2030 तक, इन्हीं डिज़ास्टर्स के कारण जो 560 डिज़ास्टर हर साल यहाँ पर आएंगे। इन्होंने ये भी कहा कि जो सबसे गरीब लोग हैं वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हैं और इसका सबसे ज़्यादा जो भार है वो इन्हीं के ऊपर पड़ेगा, जो डिज़ास्टर हैं सबसे ज़्यादा हर्ट इन्हीं को करेंगे। इन्होंने ये भी बताया कि मेजोरिटी ऑफ the country जो हाई डिज़ास्टर रिस्क को फेस करती हैं वो आपकी ऐसी हैं जिनके अंदर पॉपुलेशन बहुत ही ज़्यादा है और नेशनल पॉवर्टी लाइन से ज़्यादा की पॉपुलेशन है। ओके, मतलब पॉपुलेशन जो है वो बिलो पॉवर्टी लाइन ज़्यादा है। इसके अलावा ये भी है कि इन सभी कंट्रीज़ में Philippines, Bangladesh, Myanmar, India, Indonesia, Pakistan, Vietnam जैसे कंट्रीज़ आते हैं। स्पेशली साउथ एशिया के कंट्रीज़ देखने के लिए मिल जाएंगे जिस जिनको इससे ज़्यादा खतरा यहाँ पर है। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से इनकी फ्रिक्वेंसीज जो है वो यहाँ पर बढ़ रही है। 1970 तक लगभग 100 से कम जो डिज़ास्टर्स यहाँ पर आते थे एक साल के अंदर, लेकिन 2020 में ही आप यहाँ पर देखो तो 500 तक डिज़ास्टर लगभग यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। और 2020 से लेकर के 2030 तक इनकी फ्रिक्वेंसी जो है वो 500 से ऊपर पहुँच जाने के चांसेस यहाँ पर हैं। तो इन्होंने ये भी बताया, इसके अलावा और चीज़ें भी डिस्कस की गई कि अगर आप देखें तो डेवलपिंग जो नेशंस हैं लाइक इंडिया वो सबसे ज़्यादा हर्ट होंगे, वहाँ पर इकोनॉमिक लॉस भी डायरेक्ट देखने के लिए मिलेगा। लगभग आप देखो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में 70 बिलियन का लॉस होता था और 2010 में आप देखो 170 बिलियन का दो लॉस होता है, लेकिन ये जो लॉस है वो यहाँ पर बढ़ जाएगा, लगभग डबल लॉस यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। जस्ट फोर्टी परसेंट जो है डिजास्टर्स लॉसेस वो इंश्योर्ड हैं, मतलब इंश्योरेंस नहीं है डिजास्टर के अगेंस्ट, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंश्योरेंस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए, और वही प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि पूरी दुनिया में सिर्फ चालीस परसेंट ही जो आपके लोग हैं या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंश्योर है। साठ परसेंट जो डिजास्टर रिलेटेड लॉसेस हैं उनको इंश्योर नहीं किया जाएगा। मान लो कोई बिल्डिंग है, इंश्योर नहीं है और तबाह हो गई तो आपको उसका क्लेम नहीं मिलेगा। ओके, तो ये जो है वो इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है डेवलप्ड डेवलपिंग कंट्रीज़ के बीच, क्योंकि इंश्योरेंस जो है इस तरीके से अवेलेबल नहीं है। आप देख सकते हो डायरेक्ट इकोनॉमिक लॉस जो है वो लगातार यहाँ पर जो है वो बढ़ रहा है, एकदम ऊपर की तरफ ग्राफ यहाँ पर जा रहा है, और ये सब पॉइंट भी आपको यहाँ पर याद रखने हैं। इन्होंने कहा कि अगर इससे बचना है तो आपको कुछ तकनीकें अपनानी पड़ेंगी। This is called building back better. Okay, क्या तकनीकें अपनानी पड़ेंगी? इन्होंने कहा आपको अपने सारे सेक्टर, फाइनेंशियल हो, गवर्नमेंटल हो, डेवलपमेंट हो, इंश्योरेंस हो, रिस्क मैनेजमेंट सेक्टर हो, इन सभी में आपको इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना पड़ेगा और साथ ही साथ जो आपके रिस्क राइज हो रहे हैं उनको कम करने के लिए इन सेक्टर्स को मजबूत करना पड़ेगा। इन्होंने कहा इंश्योरेंस के अलावा कोई और ऑप्शन नहीं नज़र आता। इंश्योरेंस एक की टूल है जिसके ज़रिए आप डिजास्टर्स को कुछ हद तक जो है वो प्रिवेंट कर सकते हो, मतलब आया भी तो आप उससे लॉस को बचा सकते हो। ओके, तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो जाती हैं। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि कोप ट्वेंटी सिक्स जो ग्लासगो समिट यहाँ पर हुई थी उसके अंदर doubling of finance to support developing countries framework यहाँ पर साइन करने की बात हुई। ओके, तो ये ये होना चाहिए डेवलपिंग कंट्रीज़ को क्लाइमेट चेंज से अडेप्ट होने के लिए पैसे की ज़रूरत है। पेरिस एग्रीमेंट में हंड्रेड बिलियन डॉलर की बात की गई थी, वो तक नहीं मिले। उसके अलावा हम यहाँ पर उसको डबल करने की बात कर रहे हैं, तो ये तो मिलना यहाँ पर बनता ही नहीं। उसके अलावा क्लाइमेट एक्शन फेलियर की बात आई कि जो भी एक्शन आप यहाँ पर ले रही हैं सरकारें, वो सारे के सारे एक्शन फेल होते नज़र आ रहे हैं। ग्लोबल रिस्क जो है वो एक के बाद एक बढ़ते चले जा रहे हैं और इसके जो इम्पैक्ट हैं वो भी सेवियर हो रहे हैं। इन्होंने कहा कि अपने जो डिज़ास्टर रिस्क आप मिटिगेशन स्ट्रेटजीज तैयार कर रहे हो उन सभी के अंदर इन चीज़ों को इंक्लूड करो कि कैसे हम खा रहे हैं, कैसे हमारे फूड सिस्टम्स वर्क कर रहे हैं, कैसे हम रह रहे हैं, कैसे हम बिल्ड कर रहे हैं, कैसे हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। मतलब बिल्डिंग्स ऐसी होनी चाहिए जो क्लाइमेट रेजिलियंस हो, आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो क्लाइमेट यानी कि ग्रीन इकोनॉमी को प्रमोट करने वाला होना चाहिए। तो ये जो है वो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में हेल्पफुल हो सकते हैं। लैक ऑफ डाटा एक मेजर कॉज है जिसकी वजह से आप जो है वो रिस्क को नहीं आ, आ, देख पा रहे हो। इन्होंने ये भी बताया कि हमारे पास जो रिस्क डैमेज और लॉसेस को ट्रैक करने के लिए अभी तक कोई भी फुल्ली एक्सटेंट जो डाटाबेस है वो भी यहाँ पर मौजूद नहीं है कि हम किस तरीके से डैमेज और लॉस को कंट्रोल करें, ये सब हम नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास डाटा अवेलेबल नहीं होता। इसके बाद इन्होंने ये भी कहा कि गवर्नमेंट है, फाइनेंशियल इंडस्ट्री है, उन सभी को ये करना चाहिए कि अब जो आपकी फाइनेंशियल असिस्ट असेट्स हैं, ओके, आपकी जो फाइनेंशियल वस्तुएँ, इंफ्रास्ट्रक्चर बेसिकली यहाँ पर है, जो भी रिस्क पर यहाँ पर है, उसकी अकाउंटिंग यहाँ पर बढ़ानी चाहिए। मतलब इंश्योरेंस वगैरह यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कराना चाहिए फाइनेंशियल सिस्टम्स को, और ताकि रियल कॉस्ट ऑफ रिस्क जो है उसको रिड्यूस किया जा सके। तो ये सारे पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखने हैं। इसके अलावा रिपोर्ट के अंदर ये भी कहा गया कि जो डिज़ास्टर यहाँ पर आते हैं उससे सबसे ज़्यादा जो नुकसान है वो वुमेंस और गर्ल्स को होता है, उनके अगेंस्ट वायलेंस जो हैं वो इंक्रीज़ हो जाते हैं, ओके, और ये एक्सट्रीम स्केल के हो जाते हैं। साथ ही साथ इंटर इंटेंशनल होमिसाइड के केसेस भी देखने के लिए यहाँ पर मिलते हैं, बेसिकली मर्डर्स के केसेस देखने के लिए यहाँ पर मिल जाते हैं। एडिशनल सोशियो इकोनॉमिक और साइकोलॉजिकल स्ट्रेसेस देखने के लिए मिलते हैं, स्पेशली वुमेंस पर, और जो आपके सोशल इम्पैक्ट हैं वो भी देखने के लिए मिलते हैं। ऐसे लोग, एक तो पुअर्स पर सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है और दूसरा इम्पैक्ट आपको वुमेंस और गर्ल्स पर देखने के लिए मिलेगा। इवन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में भी आप देख सकते हैं कि कितने निगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर पड़े। तो बेसिकली जेंडर बेस्ड जो वायलेंस है, जिसको आप शैडो पेंडेमिक कहते हो, वो यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के दौरान उभर करके आया, जैसा कि आपने अपने आस पड़ोस में भी महसूस किया होगा। डिज़ास्टर्स जो हैं उसकी वजह से ट्रैफिकिंग बढ़ जाती है। ट्रैफिकिंग और डिज़ास्टर के लिए मैंने आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें कवर कराई हैं। Down to earth की जो मैगज़ीन यहाँ पर आती है, पंद्रह सॉरी सोलह से लेकर के तीस अप्रैल की मैगज़ीन देखिएगा, काफ़ी खूबसूरत थी। उसके अंदर मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से जो डिज़ास्टर्स हैं उसकी वजह से ह्यूमन ट्रैफिकिंग बढ़ जाती है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि भाई जो डिज़ास्टर्स हैं उनकी वजह से इंटेंशनल होमिसाइड के केसेस वुमेंस के लिए यहाँ पर बढ़ जाते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि अगर करंट ट्रेंड कंटिन्यू रहे, यानी ग्लोबल वार्मिंग इसी तरीके से होती रही, तो साउथ अमेरिका के बराबर का जो लैंड मास है वो डिग्रेड हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से हम एग्रीकल्चर एक्सपेंशन करते रहे, अपने फूड सिस्टम्स को गलत तरीके से करते रहे, ग्रासलैंड मैनेजमेंट हमने यहाँ पर नहीं किया, तो ये सारी दिक्कतें यहाँ पर आ जाएंगी। जितने भी क्लाइमेट इंड्यूस्ड डिस्टर्बेंसेज होंगे उसकी वजह से हमारी जो फूड सप्लाई डिसरप्शन होगा, हम और ज़्यादा एग्रीकल्चर प्रोडक्शन करेंगे और ज़्यादा लैंड डिग्रेडेशन यहाँ पर होगा। तो यही बताया गया है कि इस अगर यही ट्रेंड कंटिन्यू रहे तो साउथ अमेरिका के साइज के बराबर का जो लैंड है वो पूरी दुनिया में वो यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। रिपोर्ट ने यह भी बताया कि इससे स्पीसीज़ ख़त्म होंगी। सिंपल सी बात है, लैंड डिग्रेडेशन एक स्पीसीज़ एक्सटिंक्शन का कोज बन जाता है। फोर्स्ड माइग्रेशन भी देखने के लिए मिलेगा, जिसको कहते हैं एनवायरमेंटल माइग्रेशन। और इसके अलावा जो कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन है वो भी यहाँ पर जो है वो बढ़ जाएंगे 2050 तक। लैंड यूज़ चेंजेस देखने के लिए मिलेगा, अलग-अलग पर्पस के लिए लैंड का यूज़ यहाँ पर किया जाएगा। साथ ही साथ सॉइल डिग्रेडेशन और ग्रोथ यील्ड जो है वो एग्रीकल्चर की वो भी यहाँ पर स्लो हो जाएगी। सॉइल डिग्रेडेशन यहाँ पर इंक्रीज़ हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सॉइल को नुकसान होना शुरू हो जाएगा। अगर लैंड रेस्टोरेशन नहीं किया गया तो हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होगा और लैंड रेस्टोरेशन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वो भी मैसिव स्केल पर। और इसमें लगभग हमें फाइव बिलियन हेक्टेयर लैंड को यहाँ पर जल्दी से जल्दी रेस्टोर करना पड़ेगा। क्रॉप यील्ड इंक्रीज़ कर पाएंगे पाँच से दस परसेंट अगर हमने डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर इस काम को यहाँ पर किया। इसके अलावा कंजर्वेशन एग्रीकल्चर यूज़ करें, फार्मर्स जो हैं वो टिलिंग वगैरह ना करें, लो टिलिंग करें। और साथ ही साथ एग्रो फॉरेस्ट्री है, सिल्वो पास्चर है। सिल्वो पास्चर मतलब आप समझ सकते हो कि पेड़ वगैरह को क्रॉप वगैरह को साथ में उगाना, this is called silvo pastoral. साथ ही साथ ग्रेजिंग मैनेजमेंट आप यहाँ पर करते हैं इंप्रूव तरीके से, मतलब लाइव स्टॉक को हर रोज़ एक ही जगह पर ग्रेजिंग मत करवाओ, ठीक है, उससे कई ज़्यादा नुकसान यहाँ पर होते हैं। एक तो पर्टिकुलर वही ज़मीन ग्रास को उगने के लिए टाइम नहीं मिल पाता, साथ ही साथ एक जैसी घास को खा करके न्यूट्रिशन वैल्यूज़ कम हो जाती हैं। तो ये सब कुछ प्रॉब्लम है, सारी चीज़ें डिस्कस नहीं की जा सकती, तो इतना ही यहाँ पर आप ध्यान में रखोगे। ग्रासलैंड रिहेबिलिटेशन जरूरी है, फॉरेस्ट प्लांटेशन यहाँ पर आपको करनी पड़ेगी। तो ये सब भी इन्होंने रिपोर्ट के अंदर ही जो है वो डिस्कस किया। उसके बाद अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। ये पूरी की पूरी जो अभी पढ़ी, ये पूरी रिपोर्ट यहाँ पर दस मिनट की कवर हुई और ये रिपोर्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए क्या थी रिपोर्ट, किसने रिलीज़ की। उसके बाद उड़ीसा के अंदर जो आपके कैश्यू फार्मर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा लॉस देखने के लिए मिल रहा है। क्यों? क्योंकि उनकी खेती में टी मॉस्क्यूटो बग यहाँ पर उनकी क्रॉप को डिस्ट्रॉय यहाँ पर कर रहा है। जो आपका टी मॉस्क्यूटो बग है उसने बहुत सारे कैश्यू क्रॉप्स के जो प्लांटेशन है उनको यहाँ पर, अ, जो है वो अटैक किया है और ये वायरस यहाँ पर निकल करके आया, ये बेसिकली बग निकल करके आया। इसके पीछे का कारण क्लाइमेट चेंज निकल करके आता है। टी मॉस्क्यूटो जो बग है वो काफ़ी सालों से यहाँ पर फसलों को बर्बाद कर रहा है और बेसिकली जो कैश्यू की प्लांटेशन है स्पेशली साउथ इंडिया के अंदर उसको इम्पैक्ट करता है। और ये जो आपके कैश्यू इस पर लगते हैं उसकी वजह से जो आपका, अ, अ, आपका जो फ्रूट है, मतलब बेसिकली जो कैश्यू है वो यहाँ पर उसकी अपीयरेंस ख़राब हो जाती है, मार्केट में उसकी वैल्यू कम हो जाती है और सब्सटेंशियल जो प्राइस है वो देखने के लिए यहाँ पर नहीं मिलते। ओके, क्लाइमेट चेंज इसके पीछे का एक रीज़न है जिसकी वजह से ये जो इन्फेस्टेशन है, मतलब ये जो बग अटैक यहाँ पर करता है उसकी फ्रिक्वेंसी यहाँ पर बढ़ जाती है। कभी तीन चार साल में एक बार करता था, लेकिन अब हर साल इसके अटैक यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। तो this is unseasonal rain के कारण भी देखने के लिए मिल सकता है, क्लाइमेट चेंज के कारण भी देखने के लिए मिल सकता है। याद रखना महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश के बाद उड़ीसा तीसरा लार्जेस्ट स्टेट है कैश्यू कल्टीवेशन के अंदर, प्रोडक्शन के अंदर, प्रोसेसिंग के अंदर। ओके, तो ऐसा ही सेम केस आपको उड़ीसा के अंदर तो है ही, बिहार के अंदर भी देखने के लिए मिला। बिहार का जीआई प्रोडक्ट है शाही लीची, वहाँ पर भी हीट वेव्स वगैरह क्लाइमेट चेंज के कारण उनकी जो कल्टीवेशन है वो कम हुई है और उनका जो प्रोडक्शन है वो भी यहाँ पर कम हुआ है। क्लाइमेट चेंज का साइड इफेक्ट देखने के लिए मिलेगा, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको भूलना नहीं है बिल्कुल भी। उसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिलेगा UNEP, United Nation Environmental Programme, और इन्होंने एक रिपोर्ट यहाँ पर जारी करी। रिपोर्ट इस चीज़ को यहाँ पर दिखाती है कि जो सैंड यहाँ पर होती है, ठीक है, रेत, उसका मैनेजमेंट किस तरीके से होना चाहिए। ओके, सैंड का मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, उसका गलत तरीके से इस्तेमाल और एक्सट्रैक्शन किया जा रहा है, हमें उसको रोकने की ज़रूरत है। तो रिपोर्ट ने ये कहा कि हमें इस चीज़ को रोकने की ज़रूरत है, एक्सट्रैक्शन पर किस तरीके से हम सैंड का यूज़ कर रहे हैं, उसको निकाल रहे हैं ज़मीन से, उसके ऊपर हमें सोचने की ज़रूरत है। और सैंड जो है वो second most used globally resource है। इस चीज़ को अभी आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे कि जो आपका सैंड है उसका काफ़ी भारी मात्रा में यूज़ यहाँ पर किया जाता है। उसके अलावा रिपोर्ट ने यह भी कहा कि नेसेसरी जो गाइडेंस है वो बहुत ज़रूरी है। पूरी दुनिया के एक्सपर्ट से इस गाइडलाइन को यहाँ पर लिया गया, कंबाइन किया गया कि किस तरीके से सोइल का मैनेजमेंट किया जा सकता है और जो सैंड यहाँ पर आप एक्सट्रैक्ट करते हो उसमें अच्छी प्रैक्टिसेस को अपनाया जा सकता है। सैंड को एक्सट्रैक्ट करने से बेसिकली जो आपके रिवर्स हैं, कोस्टल एरियाज़ हैं या मेराइन इकोसिस्टम है, उस पर बहुत भारी असर पड़ता है, डैमेज देखने के लिए मिलता है एनवायरनमेंट पर। साथ ही साथ तो ये रिपोर्ट जो है वो उसका नाम था sand and sustainability ten strategic recommendation, जिससे क्राइसिस को रोका जा सकता है। ये रिपोर्ट है, ये किसने जारी करी? UNEP ने। इसके अंदर बताया गया कि अगर आप सैंड का गलत तरीके से यूज़ और एक्सट्रैक्शन करते हो तो इरोजन होता है, एक्यूफर्स का सेलिनेशन होता है, साथ ही साथ जो स्टॉर्म सर्जेस से प्रोटेक्शन हमें अवेलेबल कराते, ओके, साल्ट मार्सेस वगैरह, वो सब भी यहाँ पर तबाह हो जाते हैं और बायोडाइवर्सिटी पर भी इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है। इसके अलावा वाटर की सप्लाई भी थ्रेट होती है, फूड प्रोडक्शन भी थ्रेट होता है, फिशरीज प्रोडक्शन है, टूरिज्म इंडस्ट्री है, उस पर भी यहाँ पर असर पड़ता है। इन्होंने कहा कि सैंड जो है वो बहुत तेज़ी से यूज़ किया जा रहा है, इतनी तेज़ी से कि नेचर उसको भर, भर भी नहीं पा रही। ओके, मतलब आप समझो कि अगर आपने इतनी जो सैंड है वो यहाँ से निकाल ली तो नेचर सिर्फ इतनी ही सैंड यहाँ पर भर पा रही है, बहुत तेज़ी से हम उसको एक्सट्रैक्ट यहाँ पर कर रहे हैं। तो ये जो है आपको देखने के लिए मिलेगा, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। ये एक स्ट्रेटजिक रिसोर्स है और ये सिर्फ और सिर्फ कंस्ट्रक्शन के लिए ही एक मटेरियल नहीं है, इसके मल्टीपल रोल एनवायरनमेंट में देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएंगे। ओके, इन्होंने कहा कि दुनिया भर की सरकारें, इंडस्ट्रीज़, कंज्यूमर को इस चीज़ पर सो, सोचना पड़ेगा कि जो सैंड है उसकी अपनी एक इको एनवायरमेंटल और सोशल वैल्यू होती है। सैंड का अगर आप एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं बीचेस से तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, कोस्टल रेजिलियंस ख़त्म हो जाता है, उसकी इंपॉर्टेंस ख़त्म हो जाती है। ओके, इकोनॉमी भी पर भी असर यहाँ पर पड़ता है, एनवायरनमेंट पर भी असर यहाँ पर पड़ता है। ओके, जैसा कि मैंने आपको बताया कि स्टॉर्म सर्जिस से ये हमें प्रोटेक्ट करते हैं, तो कोस्टल रेजिलियंस कहाँ रह जाएगी। ओके, तो ये चीज़ें स्टॉर्म सर्जिस से प्रोटेक्ट करने का काम, सी लेवल राइज के इम्पैक्ट को कम कर सकते हैं ये, लेकिन अगर हम इनको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो फिर ये सब कोई इम्पैक्ट कम नहीं होने वाला और चीज़ें यहाँ पर वर्स्ट जो है वो देखने के लिए मिलेंगी। तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो है वो अपनाए जाने चाहिए, किस तरीके से सैंड को एक्सट्रैक्ट किया जाए। UNEP ने इन चीज़ों को यहाँ पर बताया और साथ ही साथ ये भी बताया कि जो आपके इंस्टीट्यूशनल हैं या फिर लीगल स्ट्रक्चर्स हैं, बेटर गवर्नेंस के लिए, रिसोर्सेज के लिए, इन्वॉल्वमेंट ऑफ स्टेक होल्डर्स, साथ ही साथ प्लेस बेस्ड अप्रोच, इन सब का बेटर मैनेजमेंट करके इस रिसोर्स का यूज़ यहाँ पर किया जा सकता है। अगर हमने जो है वो इसको यहाँ पर इस तरीके से एक्सट्रैक्ट करते रहे तो हम जो है वो क्राइसिस को कभी नहीं रोक पाएंगे और सर्कुलर इकोनॉमी को भी प्रमोट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर यह भी कहा गया कि हमें सर्कुलर इकोनॉमी को भी प्रमोट करना है और साथ ही साथ इन्होंने ये भी कहा कि सैंड जो है वो ब्रीडिंग ग्राउंड प्रोवाइड कराती है डाइवर्स फ्लोरा फोना के लिए और सपोर्ट करती है बायोडाइवर्सिटी को, कार्बन सिंक का भी काम करती है, वाटर फिल्टरेशन का भी काम करती है सैंड। तो अगर आपने सैंड को इस तरीके से एक्सट्रैक्ट किया तो हम लाइफ को सस्टेन नहीं रख पाएंगे। सॉल्यूशंस भी बताए इन्होंने। सॉल्यूशन इन्होंने कहा कि सर्कुलर इकोनॉमी का यूज़ करो सैंड के लिए, सच एज बैन कर सकते हैं आप land filling of mineral waste, साथ ही साथ एनकरेज कर सकते हैं सैंड्स को कि वो रीयूज़ की जा सके पब्लिक प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर, और इस तरीके से आप सैंड के जो अनसस्टेनेबल एक्सट्रैक्शन है उसको यहाँ पर रोक सकते हैं। अल्टरनेटिव्स के लिए इन्होंने ये भी बताया कि सैंड को यूज़ मत करो, उसकी जगह क्रश्ड रॉक्स को यूज़ कर सकते हो, रिसाइकिल कंस्ट्रक्शन को यूज़ कर सकते हो, डेमोलिशन मटेरियल को यूज़ कर सकते हो, ओके, साथ ही साथ और सैंड को यूज़ कर सकते हो जो माइनिंग टेलिंग वगैरह से निकल करके आते हैं। इसके व-, अ, अ, इस, मतलब अगर आप ये सब करते हो तो सैंड वगैरह का जो एक्सट्रैक्शन है उसको कुछ हद तक कम किया जा सकता है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए कि किस तरीके से वर्क कर रही हैं। उसके बाद यहाँ पर एक स्टडी हुई। स्टडी ने ये बताया कि इंडिया के अंदर जो एंडेमिक स्पीसीज़ हैं, एंडेमिक स्पीसीज़ जो कि सिर्फ उसी पर्टिकुलर इलाके में पाई जाती हैं और कहीं नहीं पाई जाती, तो केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक में बहुत भारी मात्रा में एंडेमिज्म पाया जाता है, एंडेमिक स्पीसीज़ पाई जाती हैं, वो सब खतरे में हैं। तो यही बताया इन्होंने। इन्होंने कहा कि इन तीन स्टेट्स के अंदर 51% कंट्री की स्पीसीज़ मौजूद हैं। ओके, और ये जो आपकी स्पीसीज़ हैं ये काफ़ी ज़्यादा खतरे में हैं। अब ये तो चलो एक पॉइंट हो गया, ये हमने पढ़ लिया, लेकिन इस आर्टिकल के अंदर एक स्पेशल चीज़ के बारे में बताया गया था जिसका नाम है, देखो मैं ब्लू कलर से इसको हाईलाइट करता हूँ, इसका नाम है आपका species threat abatement and restoration score, that is called star score. किसके अंदर में वर्क करता है? आई यू सी एन के अंदर में ये स्कोर है। मतलब कौन जारी करता है? आई यू सी एन इसको जारी करता है। आपसे पूछ सकता है ये स्कोर नाम का जो ये प्लेटफॉर्म है कौन मॉनिटर करता है, कौन चलाता है? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ चलाता है, आई यू सी एन चलाता है, यू एन ई पी चलाता है, मिनिस्ट्री चलाती है। ओके, तो आई यू सी एन के अंडर में बेसिकली ये वर्क करता है। ये बेसिकली एक स्कोर है और ये स्कोर ऐसा है कि अगर आपका जितना भी ज़्यादा स्टार स्कोर होगा, इसका मतलब ये है कि आपके जो एरिया है वहाँ पर थ्रेटन्ड स्पीसीज़ की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मौजूद है। आप देख सकते हो इंडिया का जो टोटल नेशनल स्टार स्कोर है वो 41,817 है। इस यानी कि इतनी थ्रेटन स्पीसीज़ इंडिया के अंदर यहाँ पर पाई जाती हैं। इनमें से 11,000 कुछ मैमल्स हैं, 10,000 कुछ बर्ड्स हैं, 19,000 कुछ एम्फीबियंस यहाँ पर नज़र आते हैं। पूरी दुनिया का भी स्कोर दिया गया है, इतना अमाउंट याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया का जो स्टार स्कोर है, ग्लोबल स्टार स्कोर का 3.4% यहाँ पर नज़र आता है। ओके, तो स्कोर जो है वो इस चीज़ को मेज़र करता है कि The score is a measure of the contribution that investments can make to reduce species extinction risk. तो ये वाली लाइन को आप ऐसी की ऐसी जो है वो याद रखने की कोशिश करोगे। क्या कहा जा रहा है, तो the score is measure to the contribution that investments can make to reduce extinction risk. तो स्कोर इस चीज़ को दिखाता है कि एक्सटिंक्शन रिस्क को रिड्यूस करने के लिए जो इन्वेस्टमेंट हैं वो किस तरीके के यहाँ पर हैं। इससे हम जो है वो नेशनल पॉलिसीज़ हैं, सब नेशनल गवर्नमेंट हैं, वो अपने टारगेट्स यहाँ पर पूरे कर सकती हैं। इन्वेस्टमेंट के टारगेट हो सकते हैं, एक्टिविटीज़ कंजर्वेशन के टारगेट हो सकते हैं। अगर स्टार स्कोर ज़्यादा है तो बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि थ्रेटन स्पीसीज़ ज़्यादा हैं। ओके, आपको इस संख्या को कम करना है। तो ये सब पॉइंट यहाँ पर ध्यान में रखो। इसके अलावा जो टॉप 20% है इंडिया में, जो 36 स्टेट है उनमें से 20 स्टेट वो टोटल नेशनल स्कोर का 80% यहाँ पर जो है वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और इसमें केरल जो है वो सबसे ऊपर है 20%, यानी कि केरल में सबसे ज़्यादा थ्रेटन स्पीसीज पाई ज-, पाई जाती हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ पर याद रखना। इसके बाद और भी स्टेट और यूटीज़ भी यहाँ पर दी गई हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद जो भूपेंद्र यादव जी हैं आपके union minister for environment forest and climate change, उन्होंने एक फील्ड मैनुअल यहाँ पर रिलीज़ किया। ये बेसिकली आपके फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर ये इन्होंने लॉन्च किया, और इसमें इन्होंने जितना भी फॉरेस्ट स्टाफ था उस सब के लिए एक गाइडलाइन यहाँ पर रिलीज़ की कि किस तरीके से आप ह्यूमन एलिफेंट कन्फ्लिक्ट को रोक सकते हो। जितने भी मेजर एलिफेंट स्टेट हैं इंडिया के अंदर, उन सभी में जो भी एच ई सी यानी कि ह्यूमन एलिफेंट कन्फ्लिक्ट यहाँ पर होते हैं उनको रोकने के लिए आप क्या कर सकते हो, उसके ऊपर गाइडलाइंस यहाँ पर जारी की। ओके, ये गाइडलाइंस जो हैं वो मिनिस्ट्री के द्वारा प्रिपेयर की गई हैं, साथ ही साथ जो वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा भी और world wild life fund for nature के द्वारा, इन तीनों ने साथ मिलकर के इन गाइडलाइंस को यहाँ पर निकाला है। इन्होंने कहा कि इंडिया के अंदर लगभग सत्ताईस हज़ार एशियन एलिफेंट्स पाए जाते हैं, जो कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी पॉपुलेशन जो है वो कंस्टिट्यूट करती है। तो ये बताया कि ह्यूमन पॉपुलेशन काफ़ी मतलब बढ़ रही है, पॉपुलेशन तो इंक्रीज़ हो रही है, एलिफेंट्स के जो हैबिटेट हैं वो अल्टर हो रहे हैं और डिग्रेड भी हो रहे हैं, ओके, डेवलपमेंट की वजह से। तो जो ह्यूमन एनिमल कन्फ्लिक्ट हैं वो यहाँ पर इन्हीं चीज़ों की वजह से बढ़ रहे हैं। एक तो ह्यूमन जो है वो फॉरेस्टेड एरिया में एक्सपेंशन कर रहा है और एलिफेंट्स वगैरह को जो है वो आपका, अ, अ, ह्यूमन सेटलमेंट्स में यहाँ पर आ रहे हैं, क्योंकि, अ, अ, उनके हैबिटेट लॉस देखने के लिए मिल रहा है, उनके पास रहने के लिए जगह जो है वो नहीं है। भाई लंबा माइग्रेट करते हैं एलिफेंट्स तो इतना आसान नहीं होता, एक छोटा सा इलाका इनके लिए देना, काफ़ी बड़ा इलाका इनके लिए यहाँ पर चाहिए होता है। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए ये गाइडलाइंस हेल्पफुल हो सकती हैं। उसके बाद स्नो लेपर्ड जो कंजर्वेशनिस्ट हैं जिनका नाम है चारुदत्त मिश्रा, इनको यहाँ पर जो विटले गोल्ड अवार्ड है दिया गया है, क्योंकि इन्होंने स्नो लेपर्ड के कंजर्वेशन में लोकल कम्युनिटीज़ का इन्वॉल्वमेंट उसको यहाँ पर बढ़ाया। ये इनका नाम है चंद्रगुप्त मिश्रा, इनको दूसरी बार ये अवार्ड मिला है, पहली बार 2005 में ये विटले गोल्ड अवार्ड इनको यहाँ पर दिया गया था जो, अ, अ, royal geographic society of London के द्वारा, और इन्होंने ये काम यहाँ पर किया।
तो जितना भी जगह है जहाँ पर स्नो लेपर्ड पाए जाते हैं, स्पेशली बारह कंट्रीज़ में ये पाए जाते हैं, तो working across the species range बारह कंट्रीज़ लगभग हैं, जिसमें अफगानिस्तान, चाइना, रशिया भी यहाँ पर आती हैं। उन सभी में लोकल कम्युनिटीज़ के साथ मिलकर के जो स्नो लेपर्ड है उसके कंजर्वेशन को इन्होंने यहाँ पर बढ़ाया और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इनको ये अवार्ड यहाँ पर दिया गया। उसके अलावा तीन पॉइंट इस स्लाइड के अंदर से निकल के आए, सिर्फ और सिर्फ आपको पॉइंट याद रखने हैं। परसिवरेंस मार्स रोवर जो है वो आपका नासा का है और इसने जो है वो फोबोस को यहाँ पर कैप्चर किया। फोबोस जो है वो मार्स का पोटैटो शेप सैटेलाइट यहाँ पर है, उसके फ़ोटोज़ को यहाँ पर कैप्चर किया। उसके बाद दूसरी जो खबर है वो यहाँ पर निकल करके आई कि सी फ्लोर Spreading के जो रेट हैं वो 35% तक ग्लोबली डाउन हो गए हैं। तो सी फ्लोर Spreading के कंसेप्ट को जियोग्राफी की किताब से यहाँ पर पढ़ करके जाइएगा, हो सकता है प्रीलिम्स में ही क्वेश्चन यहाँ पर निकाल दें उससे रिलेटेड। ओके, तो ये चीज़ है। और इन्होंने ये भी बताया कि अगर सी फ्लोर Spreading बहुत तेज़ी से होती है तब वोल्केनिक एक्टिविटीज़ यहाँ पर बढ़ती हैं। सिंपल सी बात है, सी फ्लोर अगर तेज़ी से स्प्रेड हो रहा है तो नीचे से कन्वेक्शंस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर होंगे और जिसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा जो आपका एस्थेनोस्फीयर का प्लाज्मा है वो ऊपर की तरफ आएगा और यहाँ पर वोल्केनिक एक्टिविटीज़ जो है वो बढ़ेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसेज वातावरण में जाएंगी। लेकिन अब जो है ये सी फ्लोर Spreading की जो प्रोसेस है वो पैंतीस परसेंट तक कम हो गई है, यानी कि नीचे से जो मैग्मा वगैरह है वो यहाँ पर कम आएगा और यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा कि वोल्केनिक एक्टिविटीज़ कम होंगी। तीसरा पॉइंट निकल करके आता है मलेरिया डेथ्स के बारे में। सन दो हज़ार में लगभग पूरी दुनिया में नौ लाख डेथ होती थी, लेकिन सन दो हज़ार बीस तक घटा करके हमने छः लाख डेथ कर दी। ओके, ज़्यादा कुछ आ, मतलब ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं दिखा, बट देखने के लिए तो मिला। इसके अलावा दो हज़ार तीस तक ये हमारा लक्ष्य है कि जो नब्बे परसेंट डेथ हैं उनको रिड्यूस किया जा सके मलेरिया के कारण जो डेथ होती हैं उनको। ओके, तो ये सारे पॉइंट आपको पता होने चाहिए। ये आपकी पूरी हो गई और इससे ज़्यादा आपको इसके अंदर कोई पॉइंट निकल करके नहीं आते। तो काफ़ी कुछ पढ़ा इसके अंदर, आपको बताना है कैसी लगी, लास्ट तक आए हो तो ये बहुत अच्छी बात है, आपने कुछ ना कुछ यहाँ पर ज़रूर सीखा होगा। और यकीन मानो इसके बेनिफिट आपको प्रीलिम्स में ज़रूर से देखने के लिए मिलेंगे। मैंने प्रीलिम्स के पिछले ईयर के पेपर देखे हैं, साफ-साफ नज़र आता है कि किस तरीके के क्वेश्चन जो है वो निकल करके आते हैं। आप भी एक बार ज़रूर से देखो। पॉलिटी की बात नहीं करता मैं, इकोनॉमी की बात नहीं करता मैं, एनवायरनमेंट की बात नहीं करता, ये मैं बात करता हूँ हर एक सब्जेक्ट की जो कि यहाँ पर आपका मैंशन किया गया है। ओके, तो ये आपको देखना है कि सब चीज़ें तो एक जगह कवर नहीं हो सकती, ये भी आपको पता है। तो जो कवर जहाँ से हो रहा है वहाँ से तो आप उसको करने की कोशिश करो। ओके, तो ये आप यहाँ पर देखो, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। लास्ट तक आए हो, बहुत अच्छी बात है। ओके, और आपको अच्छा महसूस होना चाहिए पढ़ने के बाद। Thanks for watching, take care.